हो गया सर,
कहाँ वो लाइव कुछ आया नहीं।
वो स्टार्ट कर दिया गया सर।
जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे।
और आपके साथ हैं सर,
तो हमारे साथ हैं आयुष सर और हमारे साथ हैं हिमानी मैम। फटाफट एक बार आ जाओ सारे लोग, कैसा हुआ पेपर तुम लोगों का जल्दी जल्दी बताओ और करेंगे पेपर सॉल्व। ठीक, फटाफट आओ जल्दी जल्दी।
तो शुरू कर रहे हैं सर सीडीपी से। मैम सीडीपी के सवाल के सर सेट से कोई फर्क नहीं पड़ता, बच्चों को क्वेश्चन दिखता ही रहेगा।
हाँ, सीडीपी से ही। सेट कौन सा है सर ये?
आपका सेट में कोई से भी क्वेश्चन पे रहा हो, भाषा पढ़ लेना, फिर भी उन बच्चों की ज्यादा मदद हो जाएगी जिनका सेट था एच।
हाँ
ठीक है सनी सर, एच वालों की ज्यादा मदद हो जाएगी। लो मैम,
Thank you sir. शुरुआत करते हैं सीडीपी से, बाकी सब्जेक्ट्स उसके बाद आते रहेंगे। तो आप लोग, मैं पूरा पूरा सेंटेंस पढ़ के बता दूंगी, तो आंसर उस तरीके से आप ढूंढ लेना कि ए बी सी, पता चले मैं यहाँ सी लगा रही हूँ, अपने सेट में भी सी देख रहे हो। ठीक, चलो। According to पियाजे the four qualitative different stages जो दी गई हैं, चार स्टेजेस दी हैं, sensory, pre operational, concrete operational, formal operational, और वो सारी की सारी जेनेटिक। जैसे कई बार हम पियाजे को क्रिटिसाइज भी करते हैं, कई बार क्या करते हैं हर बारी हेरिडिटी सिर्फ इन्होंने एक उसी को तवज्जो दी गई, सोशल और कल्चरल फैक्टर्स सारे नकारे गए या निगलेक्ट कर दिए गए। तो आंसर हमारा यहाँ पे ए बनेगा, क्योंकि सार्वभौमिक पैटर्न है, ये तो विकास का एक सिद्धांत हो गया। प्रॉपर जब पियाजे लिख दिया तो भाई कुछ स्पेशल पूछना जा रहा है जिस बेसिस पे थ्योरी दी गई थी। ठीक है, दूसरा, लेव वाइगोत्स्की का मानना था कि विकास, सेकंड क्वेश्चन का जो आंसर होगा, जो लेव वाइगोत्स्की मानते हैं वो क्या मानते हैं, result directly from maturation, maturity यानी कि हेरिडिटी, तो वो नहीं होगा क्योंकि वाइगोत्स्की ने जो इंपॉर्टेंस दी है वो सोशल इंटरैक्शन को दी है, ना कि जेनेटिक्स को दी है। तो आंसर होगा result directly from social interaction, right. Next आपका जो क्वेश्चन बनेगा वो कौन सा बनेगा जी? थर्ड क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की सीमा है, बताओ। Which of the following is a limitation पूछ रहा है, does not account for the role of biological factor in cognitive development, यानी कि क्या रहेगा आपका, वह संज्ञानात्मक विकास में जैविक कारकों की भूमिका को ध्यान में नहीं रखता। तो जैविक को ही नहीं रखता तो रखता किसको है, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला। संज्ञानात्मक विकास पर सांस्कृतिक और सामाजिक कारकों के प्रभाव को ध्यान में नहीं रखा जा सकता है। अब यहाँ क्या पूछा है हमसे, लिमिटेशन क्या है, संज्ञानात्मक विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में नहीं रखा गया, संज्ञानात्मक विकास में भाषा की भूमिका पर अत्यधिक बल दिया गया। आपको कौन सा लग रहा है जल्दी से बता दो, लिमिटेशन में क्या आ जाएगा? Theory of cognitive development does not account for the influence of cultural and social factor on cognitive development. Answer बताओ फटाफट से, क्या रहेगा?
आंसर बताइए फटाफट से। संज्ञानात्मक विकास की सीमा हो जाएगी तो जैविक कारकों को भूमिका को ध्यान में नहीं रखता, ये तो क्वेश्चन ही गलत हो गया। सीमा क्या हो जाएगी? विभिन्नताओं को ध्यान में नहीं रखता, भाषा की भूमिका अत्यधिक बल देता है, तो ये सीमा नहीं हो सकती ना। सीमा में आंसर क्या आएगा हमारा? टू आएगा। क्यों? संज्ञानात्मक विकास में भाषा की कोई भूमिका नहीं है। किसने बात करी है आपसे भाई? किसने ये बोला है आपसे? भाषा पे वाइगोत्स्की ने भी बात करी है और वाइगो पियाजे ने भी बात की है। ठीक है जी। नेक्स्ट हमारा कहता है, क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। प्रत्येक वर्ष लता, जो कि कक्षा सात की शिक्षिका है, उनके क्षेत्रों में करियर पर चर्चा करने के लिए एक महिला गणित प्रोफेसर और एक पुरुष नर्स को, देखो जो हमारा स्टीरियोटिपिकल वर्ल्ड चलता है, आ, उस वर्ल्ड में, उस संसार में क्या होता है कि लड़कियों को पिंक कलर, लड़कियों को गुड्डे गुड़िया और लड़कों को प्रैक्टिकल चीजें, मैथ्स टाइप, ये सारी चीजें मतलब हम कहीं ना कहीं कंपलसरी रखते हुए आते हैं इन अ सोशल कॉन्टेक्स्ट। तो आंसर ये वाला बिल्कुल ठीक है, उसने सही किया है। जेंडर अंतर, क्योंकि जेंडर अंतर जन्मजात, तो जन्मजात नहीं होता, एक सामाजिक संरचना है, जैविक नहीं होता, तो ए सही है, लेकिन आर क्या हो गया हमारा? गलत हो गया। पेपर इजी है। नेक्स्ट कह रहा है आपका, थोड़ा पढ़ने में आपको दिक्कत हो सकती है, थोड़ा सा ना मैं आपको पढ़ के बता दे रही हूँ क्योंकि छोटा करना पड़ेगा, मुझे भी थोड़ा थोड़ा कम दिखाई दे रहा है। Which of the following question promote critical and creative thinking in children? Answer A कह रहा है इसका, how many state and how many capitals are there in your country. तो रटी रटाई चीजें हैं, आंसर दे देगा बच्चा, ये गलत हो गया। What is the name of the country, name पूछ रहा है, ये भी गलत हो गया। What what where does water water come from in your city, ये भी गलत हो गया। What can be the best way to save water and why, तो ये क्या हो जाएगा हमारा डी बन जाएगा कि भाई पानी के बचाव का तरीका क्या है और क्यों। तो ये क्या हो गया कि आपसे जो चीजें पूछ रहा है वो क्लियरली आपको पता होंगी और इसमें बच्चा क्रिटिकल थिंकिंग भी करेगा। ये बात क्लियर हुई, ये बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट क्या कह रहा है आपसे, समावेशी शिक्षा को क्या शामिल, समावेशी शिक्षा में क्या शामिल है? प्रोविजन ऑफ ओनली, तो ओनली से काम चलेगा नहीं क्योंकि हम तो सबकी बात करते हैं समावेशी में। फ्लेक्सिबिलिटी करिकुलम में, रिकॉग्निशन ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस बिल्कुल सही बात है। सेग्रीगेट कर दें, अलग कर दें, पृथक्करण बिल्कुल नहीं है। मानक यानी कि फ्लेक्सिबल करिकुलम हो ही ना, स्टैंडर्ड करिकुलम हो, हिलाएंगे नहीं उसको, परमानेंट फिक्स हो जाएगा, वो भी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा, तो आंसर हमारा क्या बन गया यहाँ पे, बी बन गया। ठीक है जी, B is the right answer. समालोचनात्मक चिंतन में प्रमाण की क्या भूमिका होती है? What is the role of evidence in critical thinking? समालोचनात्मक चिंतन के लिए प्रमाण जो अप्रासंगिक होते हैं। आप देखो ये क्या कह रहा है, is the role of evidence in critical. Critical मतलब तर्क वितर्क करना, चिंतन करना, बात समझ गए? तो जब चिंतन कर रहे हैं, evidence should be evaluated in a logical and systematic way. हम तो बात ही क्रिटिकल थिंकिंग का क्या मतलब होता है, जब आप लॉजिकली सामने वाले की बात को कट करते हैं, जैसे हमारे न्यूज चैनल्स में बहस होती है, ठीक। नेक्स्ट क्या हो गया हमारा, निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सभी विकल्प का चयन कीजिए। बच्चों में संज्ञानात्मक विकास पर भाषा के प्रभाव पर जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की के दृष्टिकोण में भिन्नता है, बिल्कुल है, क्योंकि खोज अधिगम में शिक्षक अवसर प्रदान करता है और विद्यार्थी स्वयं जानकारी प्राप्त करने के लिए उन्मुख होते हैं। यहाँ कह रहा है भाषा की बात है, यहाँ कह रहा है discovery learning, teacher provide opportunities, बिल्कुल ठीक बात है, दोनों अपनी जगह सही हैं, लेकिन सही व्याख्या नहीं हो सकती है, ठीक है। ए और आर दोनों सही हैं, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है, ये बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। एट्थ क्वेश्चन बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है, क्या कह रहा है जी, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प चुनिए। बच्चों के बीच विकासात्मक दरों में काफी विभिन्नताएं मौजूद होती हैं, बिल्कुल होती हैं। विकासात्मक, क्योंकि विकासात्मक अंतर आनुवांशिक अनुभवात्मक विविधताओं की जटिल अंतःक्रिया का एक अनिवार्य परिणाम है। Development differences and inevitable inevitable result of complex interaction of genetics and experiential variations. तो ये बात बिल्कुल ठीक है, इसीलिए विभिन्नताएं पाई जाती हैं, लेकिन इसने क्या बोला है, variation exist in developmental rate among children. तो यहाँ दर की बात हुई है कि भाई कोई नौ महीने में चलना सीखेगा, कोई ग्यारह महीने में चलना सीखेगा, तो इस तरीके से डिफरेंसेस हो सकते हैं। हमने कहा ठीक है ये वाली बात आपकी। तो ये कह रहा है, तो एक बात सुनो, अंतर development differences are inevitable result of, ये एक रिजल्ट है विकासात्मक जो हमारे अंदर अंतर है, जटिल किसका, अनुभव हमारे, आनुवांशिकता हमारी, अंतर हमारा, ये भी बात ठीक है, लेकिन जो दर है वो दर किस लिए अलग है, इसीलिए अलग है, तो आंसर सही हो जाएगा, आंसर सही हो जाएगा क्योंकि ये सब अलग है, इसीलिए विभिन्नताएं हैं, दर अलग हैं। कोई थोड़ा सा कम एज में बोलना शुरू कर देता, कोई बाद में बोलना शुरू करता था, हाँ या ना, ठीक है। नेक्स्ट, कैसा हुआ आप लोगों का पेपर? सीडीपी तो भाई सही आया, लॉजिकल आया है, कॉन्सेप्चुअल पेपर है, ऑफलाइन पैटर्न को न्यू जो आपका पैटर्न आया था पिछली बार ऑनलाइन में उससे मिला करके क्वेश्चंस बनाए गए हैं, जैसे मैंने बताया था आपको कि ऐसे बनेंगे, इस बार देख लेना। ये रहा उसका पेपर टू एग्जाम्पल। पेपर वन तो बहुत ईजी था, ये लॉजिकल है एकदम, ठीक है। भाई बहन के रिश्ते केवल प्रारंभिक बाल्यावस्था में ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, नहीं, अधिक भूमिका नहीं है, बिल्कुल है, क्यों नहीं है, प्राथमिक है भाई। माता पिता और साथियों के साथ संबंधों के समान है और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। माता पिता और साथियों के साथ संबंधों से भिन्न होते हैं और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण, भिन्न नहीं होते हैं। माता पिता और परिवार का हिस्सा है। अगर प्राथमिक की बात कर ले तो परिवार प्राथमिक है और दूसरे पे तो एटसेट्रा लिख लो आप, चाहे स्कूल जोड़ लो, पीयर्स जोड़ लो, कोई भी जोड़ लो। बात समझ गए भाई? एक बार सभी लोग लाइक कर देंगे सेशन को, इस सेशन को आप सभी लोग एक बार लाइक कर देंगे जरूर। नेक्स्ट आपका क्या कह रहा है जी, निम्नलिखित में से कथनों में विकास के किस सिद्धांत को दर्शाया गया है? जो बच्चे अपने शुरुआती वर्षों में भाषा सीखने के लिए अनुकूल वातावरण से वंचित रहते हैं, उन्हें बाद के जीवन में भाषा चुनौ-, चुनने में थोड़ी कठिनाई होती है। विकास अव्यवस्थित और अप्रत्याशित है, डिसऑर्डर है। It has, it, there is a sensitive period of language development. Language and cognition are complexly interrelated. भाषा और अनुभूति जटिल रूप से परस्पर संबंधित हैं। भाषा का विकास पूरी तरह आनुवांशिकता पर निर्भर करता है, बिल्कुल नहीं करता है, अप्रत्याशित नहीं है। भाषा और अनुभूति, लैंग्वेज और आपका दिमाग जटिल रूप से परस्पर संबंधित हैं, इसीलिए बाद में भी भाषा, देखो जितना छोटा बच्चा भाषा जल्दी सीख लेगा ना, उतना बड़ा नहीं सीख सकता कभी। इसका मतलब क्या होता है कि भाषा की एक सेंसिटिव एज होती है जो सबसे ज्यादा होती है चाइल्डहुड। तो चाइल्डहुड सबसे ज्यादा सेंसिटिव है, अगर वो खराब निकल गया तो बाद के जीवन में भी चुनौती मिल जाएगी उसको। नेक्स्ट क्या कहे, कह रहा है आपसे, शिक्षकों को संकल्पना को मजबूत करने के लिए विद्यार्थियों को अपने स्वयं के संकल्पना के उदाहरणों और गैर उदाहरणों की पहचान करने के लिए कहना चाहिए, क्योंकि उदाहरणों के बारे में सोचने से संकल्पना को मजबूत किया जाता है, जबकि गैर उदाहरण विद्यार्थियों को भ्रमित करते हैं। Teacher should ask student to identify their own example and non example of the concept for strengthening the concept. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि thinking of examples lead to strengthening the concept while non example tend to confuse the student. अच्छा, एग्जाम्पल और नॉन एग्जाम्पल क्या होते हैं? एग्जाम्पल और नॉन एग्जाम्पल क्या होते हैं बताओ जल्दी से। यहाँ क्या कह रहा है, संकल्पना उदाहरणों के, बिल्कुल सही बात है, उदाहरणों के बारे में संकल्पना को मजबूत किया जाता है, जबकि गैर उदाहरण विद्यार्थियों को भ्रमित करते हैं। नॉन एग्जाम्पल्स का मतलब है कि अगर मैं आपको सीडी भी पढ़ा रही हूँ, मैथ से कनेक्ट करके बताऊं तो नॉन एग्जाम्पल है, क्या वो भ्रमित करता है आपको? कभी नहीं करता है। तो आंसर ए सही है, परंतु आर गलत हो जाएगा। भ्रमित क्यों करेगा भाई? क्या भ्रमित करता है? आप, आप Maths पढ़ते हो, उसको EVS से मैं कह रही हूँ जोड़ के पढ़ लो, तो ये क्या भ्रमित करेगा आपको? हम पढ़ाते हैं आप भ्रमित हो जाते हैं, नहीं। एग्जाम्पल नॉन एग्जाम्पल सब कुछ यूज करते हैं, गूगल करके देख लेना।
नेक्स्ट, अधिगम के सामान्य सिद्धांत बताते हैं कि विद्यार्थी बेहतर रूप से सीखते हैं यदि शिक्षक कब सीखते हैं? First introduce the concept overall then move on the intricacies of it, यानी कि बारीकियों पर बाद में जाएं, पहले मोटा माटी बता दे, परिचय दे दे। पहले तर्क और कारण के संदर्भ में अवधारणाओं पर चर्चा करें और फिर विचारों को सत्यापित करने का अवसर दें। First discuss the concept in terms of logic and reason and then grant opportunity to verify the ideas. First चर्चा करें उसके बारे में विद्यार्थी को नहीं पता है और फिर उस पर आए जो विद्यार्थी पहले से जानते हैं, या पहले अवधारणा को उसके प्रतीकात्मक रूप से प्रस्तुत करें और फिर उनके भौतिक रूप से आए। First introduce the concept in its symbolic form and then move in the physical form. First introduce the concept overall and move on the बारीकियों पर जाएं। तो सबसे पहले आप मोटा माटी कॉन्सेप्ट बता दो, फिर उनकी बारीकियों पर जाओ। मोटा माटी कॉन्सेप्ट क्या है? जैसे भोजन है तो सबके टिफिन निकलवा लो, आपने फूड पढ़ा दिया, न्यूट्रिशन पे बाद में आ जाओ, न्यूट्रिशन पे बाद में आ जाओ। कोई दिक्कत है इस बात में? हाँ या ना? नेक्स्ट आपसे क्या कह रहा है? A teacher wants to help her student develop metacognitive skills, which of the following strategy would be the most effective? एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अधिसंज्ञानात्मक कौशल विकसित करने में मदद करना चाहती है, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति सबसे प्रभावी होगी? अब वो मेटाकॉग्निशन चाहती है, जब कॉन्सेप्ट तोड़ तोड़ के डेवलप किए जाएं, अपना एक पूरा वो बनाया जाए concept. Assigning test to student to memorize and encourage to repeat, ये तो रट्टा है। Providing student detail and perspective instruction, encourage student to reflect on their own learning and evaluate their progress, provide frequent grade and feedback. तो आप क्या करोगे? स्वयं अपने अधिगम पर चिंतन करो और अपनी प्रगति का मूल्यांकन करें। मेटाकॉग्निशन यही तो है, मेटाकॉग्निशन यही तो है कि आप अपने थिंकिंग के बारे में खुद सोचो। तो आंसर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या कहा है? समावेशन के संदर्भ में पाठ्यचर्या सीखने की अपेक्षाएं डैश में समान है जबकि डैश में भिन्न है। In the context of inclusive या curriculum learning expectations are same in dash while dash in they are different. ध्यान से सुनेंगे, समावेशन यानी कि सब बच्चों को मिला दिया, पाठ्यचर्या की सीखने की अपेक्षाएं डैश में समान है और एक चीज में भिन्न है। बताओ। In the context of inclusion, curriculum learning expectations are same in enrichment. Hmm.
मॉडिफिकेशन नहीं होगा, सर्वधन हम एक जैसा करते हैं, सर्वधन हम एक जैसा करते हैं और एसेलरेट अलग अलग होता है, यानी कि सबकी गति अलग है। देखो क्या होगा, सबकी गति अलग होगी, ठीक है, लेकिन हम एक तरीके से एनरिच तो करेंगे ना करिकुलम को। एक करिकुलम बनाया आपके लिए, उसको एक तरीके से रख दिया ना बना के, फिर उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, जो भी बंदा उसको ग्रहण कर रहा है उसकी गति सबकी अलग अलग है कि नहीं है, है ना। तो आंसर क्या बनेगा, डी। नेक्स्ट कह रहा है which of the following set correctly mention in the characteristics on which student who are gifted typically different from other student in the class. Advance depth of understanding, समझ की अग्रवही, अग्रवती गहनता, सीखने की तेज गति, समझ के लिए दूसरों पर अधिक निर्भरता, शारीरिक विकास की तेज गति। देखो मेरी बात सुनो, प्रतिभाशाली विद्यार्थी में एडवांस डेप्थ हो सकता है अंडरस्टैंडिंग की, fast space of pace of learning हो सकता है, हायर डिपेंडेंसी दूसरों पर होगी, ये कभी नहीं हो सकता, और फिजिकल डेवलपमेंट से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो हमारा आंसर ए और बी ही बनेगा, इसके अलावा बन ही नहीं सकता। ठीक है जी। नेक्स्ट क्या कह रहा है, अरे दिख तो रहा है जितना पढ़ रही हूँ उतना। नेक्स्ट देखो, which of the following statement is correct in the context of hearing impairment, यानी कि सुनने में प्रॉब्लम है। Hearing impairment of a child can be reliably tested by making loud noise near the child. आप उसको टेस्ट ही करे जा रहे हो कि ज्यादा ज्यादा तेज इसके कानों में गाने बजा दो। Hearing impairment is always due to the physical problem. All child with hearing impairment needs to use sign language and communicate. Hearing impairment can affect a child ability to communicate effectively. देखो सही पूछा है तो हम पॉजिटिव बात करेंगे कि संकेत भाषा सिखा दी जाए, लैंग्वेज भाषा सिखा दी जाए। अगर उसको सुनने में प्रॉब्लम है तो उसको साइन से समझाओ, है ना। Hearing impairment needs to use children language to communicate. Hearing impairment है ना उसको, ability to communicate, hearing impairment can affect a child ability to communicate effectively. अच्छा ठीक है, hearing impairment is always due to the physical problem ना। Hearing impairment of the children child can be relatively tested by making loud noise, बिल्कुल नहीं, तो आंसर हमारा सी होगा, यानी कि उनको एक साइन लैंग्वेज से भी हम चीज़ों को समझा सकते हैं। ये बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट कह रहा है अकॉर्डिंग टू कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी। अब कंस्ट्रक्टिविज्म पियाजे भी हैं, वाइगोत्स्की भी हैं, और भी हो जाएंगे बतेरे सारे। Which of the following statements would not be correct? Learner need to be extrinsically motivated to ensure effective learning. Knowledge is, uh, pluralistic and multiple. बहुवाली और बहुविध है।
Construct knowledge is there, social and culture context, knowledge is subjective, ज्ञान व्यक्तिपरक है, हाँ ठीक है, लेकिन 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 नहीं होगा ना। प्रभावी अधिगम सुनिश्चित करने के लिए शिक्षार्थी को बाहरी रूप से प्रेरित करने की आवश्यकता है, यानी कि लालच की बात हो रहा है, ये कोई भी कंस्ट्रक्टिविस्ट नहीं कह सकता। कंस्ट्रक्टिविज्म का अपना एक मतलब है, कंस्ट्रक्ट का मतलब है नॉलेज को नई चीज में खोज करके परोसना। जब खोजोगे तो बाहरी लालच में आके नहीं करोगे, अंदर से मोटिवेट रहोगे। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट कह रहा है how can a teacher help Aman who is struggling with complex problems develop problem solving skill. जटिल समस्याओं से जूझ रहे अमन के सम, आ, समस्या समाधान कौशल विकसित करने में एक शिक्षक किस प्रकार मदद कर सकता है। जटिल समस्याओं में जूझ रहा है, कॉम्प्लेक्स चीजों में प्रॉब्लम आ रही है, कैसे आप हेल्प करोगे? Discourage him experimenting and taking risk, उसको डिस्करेज कर दोगे किसी भी रीजन से? बिल्कुल नहीं, है ना। प्रोवाइडिंग हिम विद आंसर, सिर्फ सीधा आंसर ले जाके दे दो, मतलब आपने पक्का पकाया दे दिया। Tell him to give up on the problem, कि छोड़ दे समस्या, रहने दे, तेरे बस की बात नहीं है। नहीं, उसे मंथन करने का आइडिया दो, उसे कुछ गाइड दे दो, हिंट दे दो, दिशा निर्देश दे दो, गाइडेंस दे दो, काउंसलिंग कर दो, कुछ भी कर दो, बट छोड़ना नहीं है, छोड़ना नहीं है यार, उसको डिस्करेज बिल्कुल नहीं करना है। The underlying principle of understanding based teaching is the belief that बोध आधारित शिक्षण, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग मतलब उसकी समझ विकसित हुई है। क्या होगा? Learner can construct knowledge when provide with a facilitative environment to do so. ऐसा करने के लिए सुविधाजनक वातावरण प्रदान करने करे किए जाने पर शिक्षार्थी ज्ञान का निर्माण कर सकते हैं। ये बात सही है, बाकी भी देख लेते हैं। शिक्षार्थी कम जानते हैं और शिक्षण में विद्यार्थियों के लिए तथ्यों का प्रसारण प्रसारण शामिल है। अरे यार ऐसा थोड़ी होता है। निष्क्रिय प्राप्त करता है, बिल्कुल नहीं है। Learner abilities and needs are diverse which cannot be centered to without focusing on standard. मतलब एक ही तरीका, मानक जहां भी आएगा ना, मानक निर्देश मतलब सबको एक जैसे इंस्ट्रक्शन। जब सब अलग अलग हैं तो सबको एक जैसे इंस्ट्रक्शन नहीं जा सकते। ये भी गया, ये भी गया, ये भी गया, बचा एक एनवायरमेंट दो, चीजें हो जाएंगी। A conducive classroom environment for learning in middle classes centers around. माध्यमिक कक्षाओं में अधिगम के लिए एक अनुकूल कक्षा का वातावरण डैश पर केंद्रित है। माध्यमिक कक्षा है, अनुकूल कक्षा का वातावरण, प्रतिस्पर्धी लोकाचार यानी कि कंपटीशन बढ़ा रहे हो, नहीं। कंडीशन और रीइंफोर्समेंट मतलब लालच, पनिशमेंट दंड कभी नहीं देना, तो कोऑपरेटिव आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। स्टूडेंट मैम आ गई है, इसके बाद मैम अपने पेपर को सॉल्व कराएंगे, उसको मिला लेना। स्टूडेंट स्ट्रगल विद डिसलेक्सिया, तो डिसलेक्सिया हमें पता है मैडम रीडिंग रिलेटेड प्रॉब्लम होती है पढ़ने संबंधी।
Through use of strict punishment नहीं, systematic phonological training, higher grade level reading text, by encouraging them to study in multiple distraction. बताओ, स्टूडेंट स्ट्रगल कर रहा है डिसलेक्सिया से, कैसे सुधारोगे उसको? दंड तो देना नहीं है, ग्रेड का लालच है नहीं, विष्कर्षों में अध्ययन करने के लिए प्रोत्साहन दे दो, या तो encourage them to study in multiple distraction, या प्र-, प्रणालित, ये क्या है, ध्वन्यात्मक प्रशिक्षण के माध्यम से। किसको कह रहा है? सिस्टमैटिक फोनोलॉजिकल ट्रेनिंग आप दे दो, तो इससे बढ़िया है मल्टीपल।
सो स्टूडेंट्स, आप लोगों का Science का पेपर कैसा हुआ है जरा एक बार बता दो। काफी अच्छा पेपर आया हुआ था, एकदम झकास वाला, बिना किसी टेंशन के
अच्छा है पेपर,
पेपर अच्छा था। पेडागॉजी में आपको मुफ्त के नंबर मिलेंगे दो क्वेश्चंस में, वो बाद में बताओ।
ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, हम डिस्ट्रैक्शन पे चले जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उन्हें कई विकर्षणों में अध्ययन करने के लिए प्रोत्साहित कर दो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। या फिर एक सिस्टमैटिक फोनोलॉजिकल ट्रेनिंग भी हो सकता है। तो इस क्वेश्चन पे स्टार लगा लेना, मैं एक बार और क्रॉस चेक करके तब अलग से जब की बताऊंगी तब बता दूंगी। बाकी आंसर यहाँ पे ये सबसे बेस्ट लग रहा है मुझे, और इसमें डाइसी हो रहा है क्योंकि ये भी ठीक है, या तो वो एक ही ठीक देता, अगर दोनों दिए हैं तो फिर वो क्लोज जाएगा।
मैम पेडागॉजी में इशू Science में भी आया है, दो तीन क्वेश्चन में दो दो ऑप्शन ठीक है।
आए हैं क्योंकि पेपर टू बहुत अच्छा दे रखा है, प्रॉपर नया पैटर्न और ऑफलाइन का धमाका मिला रखा है भाई। पेपर टू उसका एग्जाम्पल है, पेपर वन तो कुछ भी नहीं था, पेपर टू बहुत अच्छा लेवल है, बहुत अच्छा लेवल है।
पेपर टू मतलब काफी अच्छे लेवल से सोचकर बनाया गया, वेरी गुड।
Teachers should work hard to break down student stereotype of particular ethnic group. मतलब हम जातीय समूह जो होते हैं उसके बारे में रूढ़िवादिता को तोड़ने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। शिक्षक का एक प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों को समालोचनात्मक आत्मचिंतन के लिए प्रोत्साहित करना भी है। A key educational objective is to enable student to engage in critical self-reflection. एक बार तो आप स्टीरियोटाइप तोड़ रहे हो, दूसरी बात आप सेल्फ रिफ्लेक्शन की कर रहे हो। दो क्वेश्चन के आंसर बनेंगे। पहला, स्टीरियोटाइप टूटा, खुद के बारे में सोच रहे हो आप कि जो हमें चीजें समाज से मिली है ना, जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स बताए गए, हम उनको अपने पे थोपने नहीं देंगे। इस लिहाज से इसका आंसर और एक्सप्लेनेशन करेक्ट हो जाएगा। अगर मैं कुछ कुछ आपको दो आंसर मिलेंगे पूरे यूट्यूब पे, अभी बता रही हूँ। पहला तो ये मिलेगा, दूसरा ये मिलेगा कि बात ये भी ठीक है और बात ये भी ठीक है, लेकिन एक्सप्लेनेशन ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्रिटिकल थिंकिंग की बात करी है, यहाँ पे स्टीरियोटाइप को ब्रेक करने की बात करी है। मेरे अकॉर्डिंग आंसर बी जाएगा क्योंकि ये दोनों कनेक्ट हो सकते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग करोगे तभी तो स्टीरियोटाइप तोड़ पाओगे, तर्क वितर्क तो होने चाहिए। तो मेरे अकॉर्डिंग जो आंसर बनेगा वो बी बनेगा, ठीक है।
What is the difference between mastery goal and performance goal? बताओ जी। Mastery goal are focused on gaining approval from others while performance goals are focused on avoiding failure. यार ऐसा थोड़ी होता है। महारत लक्ष्य दूसरों से अनुमोदन प्राप्त करने के लिए केंद्रित होता है और जबकि प्रदर्शन लक्ष्य विफलता से बचने की को पर केंद्रित होता है। महारत लक्ष्यों में दूसरों के साथ कंपटीशन करने के लिए एक निश्चित स्तर के प्रदर्शन को प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित करते हैं। देखो महारत का मतलब ये है यार आप मास्टर बन गए हो अपनी चीजों का, ठीक है। महारत लक्ष्य और कौशल, आंसर मैं ऐसे कैसे बता दूं, मैंने कौन सा गूगल कर रखे हैं, सीधा खोल के खड़ी हूं मैं,
केवल आंसर बता दे बच्चे। अच्छा अभी भी पढ़ा नहीं भाई, मैम को थोड़ा टाइम लग रहा है पढ़ने में क्योंकि हम आंसर्स हिमानी मैम ने या हम में से किसी ने देखा नहीं है क्वेश्चन पेपर, डायरेक्टली आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं।
ठीक है। डायरेक्टली तो खोल दिया है, किसी ने खोला हो तो बताओ यूट्यूब पे,
और कोई भी स्टूडेंट अब ये कमेंट ना करे कि मैम केवल आंसर्स बता दो, क्योंकि ये हिमानी मैम जस्ट आपके साथ साथ ही सॉल्व करके चल रही है। तो डियर एक दो मिनट लगता है टीचर को पढ़ने में, ऐसा ए बी सी डी और जय माता दी नहीं कर सकते ना क्लास में।
फिर मैं ऐसे तुक्का थोड़ी मारूंगी। अरे भाई अब मैं दस बजे आ जाऊं आंसर कराने के लिए तो मैं तो सारे लिख के लाऊंगी ना, मुझे तो ए बी सी डी लिखने हैं फिर, है ना।
सही बात है मैम, करो आप सब।
सब लोग थोड़ी ना हो जाते हैं खड़े यार। बताओ महारत का मतलब होता है कि आप मास्टरी कर चुके हो, तो ये कहाँ मिला हमें? महारत लक्ष्य विफलता से बचने पर केंद्रित होता है, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य दूसरों से अनुमोदन और मान्यता प्राप्त करने पर केंद्रित होता है। वेरी गुड मैडम,
मैम इतना तो ठीक है।
ठीक है। ये देखो बढ़िया क्वेश्चन है, बताओ जी। Achieving certain level of performance competing with others while performance goals are focused on improving one own skill and understanding of a task, की आंसर बिल्कुल सही बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मास्टरी का मतलब है फिर आप मास्टर हो चुके हो, अब आपके नीचे आएगा सब कुछ। Which of the following is an example of intrinsic motivation? जब आप अंदर से प्रेरित हैं, अवॉइड करोगे स्कोल्डिंग को, कंपटीशन को, playing musical instrument for a personal enjoyment, बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है, ना किसी से लेना ना किसी को देना। Next, in a progressive classroom the student do not ask many question, भाई ये गलत है। Ask question to the teacher, बिल्कुल। आस्क क्वेश्चन टू ईच अदर, बिल्कुल। आस्क देमसेल्फ क्वेश्चन, बिल्कुल ठीक है। बी सी और डी आंसर कहाँ मिला, ये रहा ए में। नेक्स्ट कह रहा है expectations associated with being male और female are referred, referred to as dash and these are learn dash. Expectation associated with being male and female are referred to. Expectation आपको है ना, तो इसको हम रोल्स कहते हैं कि भूमिकाएं क्या निभाओगे, लेकिन डिपेंड करेगा ये जाएगा या ये जाएगा, देख लेते हैं। To as and these are learned only during middle childhood, throughout childhood and into adulthood. तो रोल्स हो जाएंगे जो अडल्टहुड तक आपको बताए जाते हैं कि लड़की है जोर से मत हंस, आवाज ऊंची मत कर, यहाँ मत जा वहां मत जा, ये सारे रोल्स होते हैं, ये कोई भगवान थोड़ी ना बना के भेजता है। Lawrence Kohlberg theory has been critiqued by, question repeat हो गया फर्स्ट पेपर का, सुबह आया था।
Presenting a stage theory of moral development, collecting data by means real situation, applying quantitative method of analysis, ignoring gender differences in moral reasoning. क्योंकि इन्होंने यही पर्सपेक्टिव उठाया था कि फीमेल्स का मुद्दा कहाँ गया। आप हेन समझा रहे हो, हेन्स की कोई बहन बीवी, उनका भी पर्सपेक्टिव ले लेते, ठीक है। Which of the following views about intelligence support the respectful consideration of diversity among learner? बुद्धि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण शिक्षार्थियों के बीच विविधता के समानपूर्ण विचार का समर्थन करता है? परीक्षण एकमात्र साधन है, समय के साथ बदल सकती है, आईक्यू की बात कर रहा है ये, ठीक है। बुद्धि आनुवांशिक कारकों से प्रभावित नहीं होती, बुद्धि वातावरण कारकों से प्रभावित नहीं होती, तो ये समय के साथ बदल सकती है, इसीलिए आईक्यू पे सिंगल डिपेंडेंट कभी नहीं होना है, ठीक है। Next, who among the following critique the concept of general intelligence and proposed an alternative theory of intelligence? सामान्य बुद्धि की अवधारणा की आलोचना, बुद्धि का वैकल्पिक, जिसको क्या कहा गया, ऑल्टरनेटिव थ्योरी, ये किसके द्वारा दी गई है आपके? लेव वाइगोत्स्की। देखो सामान्य बुद्धि क्या होती है? जनरल इंटेलिजेंस, इसका कोई लेना देना, सामान्य की बात हुई। और अब कौन से आ गए हमारे? स्पीयरमैन ने कौन सी बुद्धि दी थी? स्पीयरमैन ने क्या दिया था भाई? पियाजे का तो कोई लेना देना नहीं है। हार्वर्ड गार्डनर ने मल्टीपल दी है, वाइगोत्स्की सोशल है गया, चार्ल्स स्पीयरमैन ने जनरल और स्पेसिफिक दोनों दे दी, बस यही तो है, और कोई दिक्कत नहीं है,
सो ऑलरेडी स्टूडेंट्स, हिमानी मैम ने काफ़ी अच्छी तरीके से आप लोगों को आंसर की डिस्कस करवाई।
ठीक है।
This is very good. और जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबसे पहले शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, और तीसरी सबसे बड़ी बात है आप लोग क्या क्या आंसर स्टिक करके आए ये भी हमें साथ साथ बताते चलिए।
और मैम एक छोटी सी बात, अगर इसमें कोई भी जल्दबाजी में पढ़ने में कोई भी समस्या दिक्कत हो, क्योंकि पेपर का टाइम देखा करो और लाइव का टाइम देखा करो। पेपर वन भी मैंने स्टार्ट किया था, पेपर टू भी डायरेक्टली यहाँ आया, मैंने खोला, स्टार्ट हो गए तुम्हारे साथ। तो कई बार क्या होता है, जब हम पढ़ रहे होते हैं ना, बहुत तेज तेज बताने के चक्कर में कोई चीज़ मिसिंग हो जाती है। वैसे तो कोशिश है कि 99% ठीक रहेगी, बट मैं इसको अब फिर बैठ के एक बार और देखूंगी, अगर कहीं भी कुछ उन्नीस बीस रहता है तो मैं अलग से सीडीपी का एक पूरा का पूरा एनालिसिस, डीप एनालिसिस कराऊंगी, तब आपको आंसर सटीक बता दिए जाएंगे अगर कुछ हुआ तो।
ऑलराइट, क्योंकि आपको पता है पेपर हमें जस्ट मैम दस मिनट पहले ही मिला है और हिमानी मैम ने सॉल्व करवाना स्टार्ट कर दिया। अब मैं भी फटाफट से सॉल्व करवाना स्टार्ट करती हूँ। हो सकता है एक दो क्वेश्चन में थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन उसमें आपको टेंशन नहीं लेनी है। डीप एनालिसिस हम हर सब्जेक्ट का करवाएंगे। तो जल्दी से हम बढ़ जाते हैं और जल्दी से बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट पोर्शन की तरफ, जो है हमारा Science का पोर्शन। तो यहाँ से आप लोगों का मैथमेटिक्स स्टार्ट है डियर। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड।
एक सेकेंड, एक सेकेंड यार, ये बोर्ड थोड़ा सा हैंग कर गया, वेट अ सेकेंड। देखिए मैम आपको सारे के सारे आंसर्स वापस से ठीक करवा देंगे जो आपको लग रहा है कि हाँ भाई ये गलत हैं, ये गलत हो सकते हैं या इसके अलावा भी कोई और हो सकता है, तो वो मैम आपको अपने आप ठीक करवा देंगे जब मैम का डीप एनालिसिस होगा, क्योंकि डियर स्टूडेंट यहाँ पर हर एक टीचर अपने सब्जेक्ट का एनालिसिस करवाएगा और बिल्कुल करवाएगा। ठीक है, तो जल्दी से मैं स्टार्ट करती हूँ हमारा Science का। ऑलराइट डियर, एक सेकेंड, ये बोर्ड थोड़ा सा लाइव क्लास चल रही है, इसको बोर्ड को ऊपर कर दो। 61 से क्वेश्चन ले आओ। ओके, सो हम हमारे क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और हमारा क्वेश्चन है भाई सबसे पहले हमारा सिक्सटी, 61 हम देखना स्टार्ट करेंगे। 61 से आप लोगों के Science के क्वेश्चन स्टार्ट है। सो डियर सबसे पहला सवाल है आप लोगों का ये रहा 61, और यहाँ पर आप लोगों से पूछने की कोशिश कर रहा है which of the following can be considered as a most suitable rationale for the team teaching. निम्नलिखित में से किस टीम शिक्षण के लिए सबसे उपयुक्त तर्काकार के रूप में शामिल किया जा सकता है। तो आप भी अपने आंसर्स बताते चलिएगा और मैं भी अपने आंसर्स बताती चलूंगी। मेरे हिसाब से इसका जो करेक्ट आंसर होना चाहिए, बेनिफिट करता है स्टूडेंट्स को जिनके पास डाइवर्स एक्सपर्टीज होती हैं। तो मेरे हिसाब से आप लोगों का जो 61 आंसर है वो करेक्ट होना चाहिए आप लोगों का थर्ड आंसर। सीडीपी के क्वेश्चंस में और पेडागॉजी के क्वेश्चंस में हो सकता है कि आपको कुछ ऊपर नीचे देखने के लिए मिले, लेकिन जो मेरे हिसाब से इस टाइम जो परफेक्ट आंसर बैठेगा वो बैठेगा आप लोगों का थर्ड आंसर। चलिए बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जरा। अब आपसे बात करूंगी मैं किस चीज़ के बारे में, 62 के बारे में। तो देखिए 62 में आपको सीधा सीधा बोल रखा है कि आपको बच्चे को क्लास सेवेंथ का स्टूडेंट है और आपको यहाँ पर स्फेरिकल मिरर पढ़ाने हैं। तो मैंने आपको हमेशा बताया जब कभी भी आपको किसी भी क्लास में कोई भी टॉपिक इंट्रोड्यूस करना हो तो हम हमेशा एक्टिविटीज़ के फॉर्म में स्टार्ट करते हैं। जैसे मुझे यहाँ पर बच्चे को स्फेरिकल मिरर पढ़ाना है तो मेरे हिसाब से जो क्या आंसर होगा, देखिए एक्सप्लेन करने का कोई फ़ायदा नहीं है, अगेन एक्सप्लेन करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हमें क्या करना चाहिए, विद्यार्थियों को स्टील की स्पून देनी चाहिए। आपको भी पता है स्पून का अंदर वाला हिस्से में अलग तस्वीर बनती है, बाहर वाले में आपकी अलग बनती है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का थर्ड आंसर। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको आंसर थर्ड लगता है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है and very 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 good. Third answer आप लोगों का करेक्ट होगा। आप अपने साथ आपको क्या आंसर लगता है वो भी बताते चलिए। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ और अगला सवाल है आप लोगों का सिक्सटी थर्ड वाला। आप लोगों से यहाँ पर पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा इस कथन से परिलक्षित नहीं होता। मैं आपको बता दूं यहाँ पर Science अगर मैं बात करती हूँ Science पेडागॉजी की, तो कम से कम 10 में से 6-7 सवाल में तो नॉट पूछा ही पूछा गया है। इसीलिए आपसे बोला गया था कि डियर स्टूडेंट्स not है कि नहीं है वो आप लोगों को देखकर चलना है और उस हिसाब से आप लोगों को आंसर बताने हैं। पेपर सेकंड थोड़ा सा हार्ड था, ये मैं भी मानकर चल रही हूँ डियर स्टूडेंट, बट कोई बात नहीं है।
आ, आ, अगर देखा जाए तो इतना भी हार्ड नहीं था, पेपर फर्स्ट काफ़ी आसान था, लेकिन पेपर सेकंड ईजी से सॉल्व हो पा रहा है अगर आप दो से तीन बार पढ़कर चल रहे हो तो। तो सिक्सटी थर्ड का जो आपका आंसर होगा, science education should train to remain discipline in the school. देखिए डिसिप्लिन सिखाने जैसी कोई भी बात ना तो एनसीएफ ने बोली है ना ही एनईपी ने बोली है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा आप लोगों का फर्स्ट आंसर। जितने भी स्टूडेंट है फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर, चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसका करेक्ट आंसर होगा आप लोगों का फर्स्ट आंसर। 64 आप लोगों से पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन से स्कूलों में वर्तमान में पालन होने वाली पाठ्यचर्चा संबंधित गतिविधियों के संबंध में सही है। देखिए यहाँ पर आप लोगों से बोला जा रहा है कि कौन सी चीज बिल्कुल सही है। छोटी कक्षा में साइंस कैसे पढ़ानी है, साइंस को मैथ्स के साथ पढ़ाया जाता है, साइंस को ईवीएस के साथ पढ़ाया जाता है, या साइंस को अलग अलग पढ़ाया जाता है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं फटाफट से एक बार मुझे बता दीजिए कि 64 का आंसर आपके हिसाब से क्या था, क्योंकि मेरे हिसाब से इसका जो आंसर है, देखिए साइंस और मैथ्स कभी भी एक साथ नहीं पढ़ाया जा सकता। मैं साइंस के अंतर्गत मैथ्स नहीं पढ़ा सकती, मैथ्स अपना एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट होता है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको लगता है ए ऑप्शन ठीक है तो बिल्कुल गलत लगता है, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल भी करेक्ट नहीं है। Physics, chemistry, bio secondary classes में साइंस के अंडर पढ़ाई जाती हैं, और अगर मैं प्राइमरी लेवल की बात करती हूँ तो भैया साइंस और सोशल साइंस ईवीएस के अंदर इंटीग्रेटेड फॉर्म में पढ़ाया जाता है, बात बिल्कुल सही है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्हें बी ऑप्शन और सी ऑप्शन ठीक लगता है, मेरी तरह परफेक्ट आंसर है, और ए आंसर इसका कभी भी नहीं हो सकता क्योंकि मैथ्स अलग सब्जेक्ट है, साइंस आप लोगों का एकदम अलग सब्जेक्ट है। चलिए जल्दी से बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे की तरफ, और नेक्स्ट है आपका सिक्सटी फिफ्थ। आपसे पूछा गया विद्यार्थियों के एक समूह को एक ऐसी गतिविधि में संलग्न किया गया जिसमें वो बीकर में सामान्य नल के पानी का क्वथनांक यानी आप लोगों का नाप रहे हैं, आप लोगों का बॉइलिंग पॉइंट, और इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सी चीज़ उनको नहीं करनी चाहिए या किस चीज़ पर उनका ध्यान नहीं होना चाहिए। तो आपके पास यहाँ पर चार ऑप्शन है, आपके हिसाब से क्या आंसर होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले आपको बताया जाता है कि बॉइलिंग टेम्परेचर आपको हंड्रेड पे चेक करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। आपको एक स्टैंड जिसमें आप सस्पेंड कर सको थर्मोमीटर, बिल्कुल सही बात है। थर्ड है आप लोगों का, आपको वॉल टच नहीं करनी चाहिए, गर्म होती हैं। लेकिन यहाँ पर लीस्ट काउंट जैसा कोई भी हिसाब किताब नहीं होता क्योंकि लीस्ट काउंट आप लोगों का प्राइमरी सेकेंडरी सेक्शन में है ही नहीं, ये तो कॉन्सेप्ट इलेवन ट्वेल्थ में आता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आप लोगों का फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर नॉट पूछा गया है तो नॉट के हिसाब से इसका जो सही आंसर बैठेगा वो बैठेगा आप लोगों का फोर्थ आंसर। चलिए जल्दी से बढ़ती हूँ मैं सिक्सटी सिक्स वाले पे। यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है किस चीज के बारे में, यहाँ पर आप लोगों को ओपन एंडेड सवाल बताना है कि भैया ओपन एंडेड सवाल हमें बता दीजिए।
प्लीज बातें मत करिए, यहाँ पर आंसर की डिस्कस हो रही है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी बातों से। तो देखिए क्या होगा यदि मानव सेल्यूलोज को पचा सकेगा, तो हर लोग अपने अलग अलग विचार देंगे। तो ये आप लोगों का डाइवर्जेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर बाकी तीन जो क्वेश्चन है आप लोगों की तीन जो स्टेटमेंट है वो क्लोज एंडेड है। एक एक जवाब देने के बाद आपने उनको बंद कर दिया है, क्लोज कर दिया है। लेकिन जो पहला सवाल है, हर कोई व्यक्ति अपने हिसाब से अपने विचार व्यक्त करने के लिए बिल्कुल आ, बिल्कुल विचार व्यक्त कर सकता है, किसी चीज़ की कोई भी आ, बंदिश नहीं है यहाँ पर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा आप लोगों का फर्स्ट आंसर। परफेक्ट। सेकंड आप लोगों से बात की जा रही है, निम्नलिखित में से किसे स्कूली विज्ञान पाठ्यचर्चा में सामाजिक वैज्ञानिक मामलों जैसे जीएम को सम्मिलित करने के लिए एक मान्य वैध कारण के रूप में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। आपसे फिर बात हो रही है इस चीज के बारे में, शामिल नहीं किया जाना चाहिए। प्लीज बीएड बीटीसी वाला मुद्दा काफी पुराना हो चुका है, तो आप बातें मत करिए, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो देखिए डियर स्टूडेंट, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आप लोगों का, हम किसी भी बच्चे के अंदर आर्ग्यूमेंट स्किल डेवलप नहीं करना चाहते। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का डी ऑप्शन। तो जितने भी स्टूडेंट है 67 का आपका होना चाहिए फोर्थ ऑप्शन। ऑल राइट, चलें बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। इस टाइप के सवाल में थोड़ा सा टाइम देखने के लिए आ, मिला होगा आप लोगों को। आप एक पैराग्राफ यहाँ पर देख पा रहे हो, काफी लंबा चौड़ा पैराग्राफ था कि क्लास सेवन्थ में आप लोगों को एक्टिविटीज करवानी है, जिसमें आपको तीन टेस्ट ट्यूब लेनी है जिनको भरा गया थ्री फोर्थ से। टेस्ट ट्यूब को लेबल करा गया ए बी सी से, स्नेल रखी गई टेस्ट ट्यूब ए में, बी में आप लोगों का वाटर प्लांट और सी में आप लोगों का दोनों चीजें रखी गई हैं। तो स्टूडेंट देखकर बताना चाहता है कि भैया बेसिकली जब कभी भी आप लोगों से एक्टिविटीज करवाई जाती है और आपके पास ऑप्शन ही चार हैं, यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी मेजरमेंट नहीं पूछा गया है, किसी भी बच्चे से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, कोई एस्टिमेशन नहीं लगाना है, आपको क्या करना है, पूर्व अनुमान यानी आप लोगों का प्रिडिक्टिंग आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो 68 का फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसकी आंसर की मैं आपको भेज दूंगी, इसकी आंसर की मैं आपको भेज दूंगी, डोंट वरी। और अभी मैं शाम को आप लोगों का, मैं शाम को दोबारा से आप लोगों का डीप एनालिसिस भी करवाऊंगी, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारी की सारी चीजें मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती घूमूंगी। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन्थ वाला आप लोगों का जो क्वेश्चन है उसको मेरे हिसाब से तो यहाँ पर ये तीनों ही चीजें होती हैं, तो ये आप लोगों का डाउटफुल क्वेश्चन है। Come come here, come here, ये आप लोगों का डाउटफुल क्वेश्चन है, क्योंकि जब कभी भी आप विषय वस्तु वैधता के बारे में बात करते हैं मेरे प्यारे साथियों, मेरे ख्याल से इसका जो आंसर होना चाहिए, या तो यहाँ पर कोई मिसप्रिंटिंग है, आपका कंटेंट अपडेटेड होना चाहिए, बात बिल्कुल सही है। आप कोई भी कंटेंट पढ़ा रहे हो तो उसको एक्यूरेट रिप्रेजेंट करोगे, बात बिल्कुल सही है। ट्रिविलाइज्ड का मतलब होता है कि कंटेंट को आपको क्या करना है, कंटेंट को आपको क्या करना है बिल्कुल हिसाब से। Ma'am you are not audible, dear student give me one second.
Not audible students को इसकी वजह से। Am I audible? Dear student, Sunny sir अभी आ रहे हैं, आप जल्दी से एक बार Science का पेपर देख लो। तो मेरे हिसाब से तो ये तीनों चीजें बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसका आंसर क्या होना चाहिए ये बिल्कुल भी नहीं पता है। हो सकता है इसमें कोई मिसप्रिंटिंग हो। आवाज आ रही है? देखिए जिन्हें आवाज नहीं आ रही उन्हें आवाज आ जानी चाहिए, क्योंकि मैं बोल रही हूँ यहाँ से। तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन होना चाहिए, लेकिन ये तीनों की तीनों चीजें क्या है आप लोगों की राइट है। तो मैं अभी इसमें थोड़ा सा डाउटफुल हूँ, आप बल्कि मुझे बता दीजिए कि आपने क्या क्या आंसर यहाँ पर टिक करा है। चलिए नेक्स्ट आप लोगों से बात की जाएगी किस चीज के बारे में, 70 के बारे में। आपसे पूछा जा रहा है पाठ्य पुस्तकों में विस्तारित अधिगम के भाग रूप में प्रस्तावित गतिविधियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। तो आपको यहाँ पर बताना है कि इनमें से कौन सी चीज सही नहीं है। आप लोगों ने ऑप्शन सेकंड करा है, लेकिन तीनों चीजें बिल्कुल ठीक है ना, यहाँ पर कुछ गलत ही नहीं है वहां पर। तो देखिए सेवेंटी का जो आपका आंसर होगा, हम विद्यार्थियों का मूल्यांकन करने के लिए ऐसा कभी भी नहीं करते हैं कि आपने सिलेबस बढ़ा दिया और सिलेबस बढ़ाने से क्या हो गया, बच्चों पे बर्डन पड़ गया और आप जल्दी से टेस्ट लोगे, टेस्ट में नंबर आएंगे, बच्चों को इवेल्युएट करोगे, तो वैसा हमारा कोई भी इरादा नहीं है। तो आपका जो सी ऑप्शन है that is not correct, क्योंकि आपको यहाँ पर नॉट के हिसाब से बताना था। तो आपका जो सेवेंटी का ऑप्शन होगा वो होगा आप लोगों का थर्ड ऑप्शन। तो ये आप लोगों का पेडागॉजी का पार्ट था। जैसे कि मैंने आपको बताया था बीस जनरल का रहेगा, दस कम से कम पेडागॉजी के सवाल हो गए, तो इकसठ से सेवेंटी लगभग दस क्वेश्चन हमारे पेडागॉजी के थे। तो मेरा अनुमान बिल्कुल परफेक्ट रहा था आप लोगों के लिए। चलिए फटाफट से एक बार देख लेते हैं हमारे जनरल पार्ट की तरफ। चलो भाई जनरल Science बता दो फटाफट। आपका जो करेक्ट आंसर है, आपसे पूछा जाता है कि which of the following substance are present, माचिस के ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, तो दुनिया को पता है रेड फास्फोरस। क्या होता है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आप लोगों का रेड फास्फोरस। आ आ आ आ डियर स्टूडेंट, शाम को लगभग पाँच पैंतालीस पर, सॉरी छः पैंतालीस पर मैं Science का आप लोगों को एनालिसिस करवाऊंगी, डीप एनालिसिस। वहां पर आपको बताऊंगी क्या चीज़ है क्या चीज़ नहीं है। सेवेंटी टू के अगर आंसर की मैं आपसे बात करती हूँ तो सेवेंटी टू में dash and dash secrete hormone they receive order from dash, तो आपका क्या हो सकता है आप लोगों का थायराइड, एड्रिनल और पिट्यूटरी। आपको ये देखना है कि कौन किसको कंट्रोल करके रखता है। तो अगर मैं आप लोगों से 72 की बात करती हूँ तो 72 का ऑप्शन आप लोगों का कौन सा है? आपका थर्ड ऑप्शन है। समझाऊंगी मैं आपको 645 वाली क्लास में, अभी मैं सिर्फ आपको आंसर बताकर चल रही हूँ क्योंकि मैं भी आ, आपके साथ साथ ही पेपर सॉल्व करके चल रही हूँ। मैंने भी पेपर अभी तक देखा नहीं था, एक ही पेपर था वो हिमानी मैम लेकर आ गई थी क्लास में, वही चल रहा है। यहाँ पर आप लोगों से बोला जा रहा है identify the incorrect statement, water retention capacity of clayey soil is better than. देखिए ये आप लोगों का रिपीटेड क्वेश्चन है। अगर किसी को पीवाईक्यू याद रहे होंगे तो मैंने आपको बताया था कि मिट्टी संबंधित सवाल पूछने के लिए जरूर आते हैं, तो जरा देख लेते हैं। The particles size of clay is much smaller than the loamy soil. आपको इनकरेक्ट बताना है। Clayey soil is more fertile as compare to the, भाई चिकनी मिट्टी में कौन सी खेती होती देखी आपने? मैंने तो नहीं देखी है। इसका करेक्ट आंसर होगा आप लोगों का सी ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर होगा क्योंकि इनकरेक्ट बताना है तो क्ले उल्टा लिखा हुआ है भाई, लॉमी ज्यादा बेटर होती है एज कंपेयर टू क्ले, तो आपका सही आंसर होगा थर्ड ऑप्शन। आजा भाई आजा आजा आजा। 74 आपसे बात की जा रही था image formation by a pin hole camera, अगर याद रहा होगा तो ये भी पीवाईक्यू में पूछने के लिए आया था, शायद से पिछले साल ही पूछने के लिए आया था, है ना। Is real, which of the following statement offers a suitable explanation for the fact. अगर मैं आप लोगों से यहाँ पर बात करती हूँ तो light is a form of energy, light changes, बिल्कुल सही बात है। और मैं आपको बता देना चाहती हूँ पिन हॉल कैमरा में एक ऐसा सा छेद होता है जहां पर लाइट आपकी सीधी क्रॉस निकल जाती है, तो इसी वजह से निकलती है because light is a straight line. आपका करेक्ट आंसर होगा आप लोगों का थर्ड आंसर। तो मैं आपको बता सकती हूँ जनरल साइंस काफी आसान था, इतना मुश्किल पेपर नहीं आया था जितना आप घबरा रहे हो डर रहे हो। साइंस काफी अच्छा था, मतलब मुझे काफी पसंद आया है। आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है किस चीज के बारे में, बाइसेक्सुअल फ्लावर के बारे में। तो अगर आप लोगों ने रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स वाली क्लास देखी होगी तो मैंने यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल दोनों के एग्जाम्पल्स आपको लिखवाए थे। और जो भी समझदार बच्चा रहा होगा मेरे प्यारे साथियों, जितने भी समझदार स्टूडेंट्स रहे होंगे क्लास में, आपको बहुत अच्छे से पता होगा मस्टर्ड के बारे में और पेट्यूनिया के बारे में। तो जहां पर भी मस्टर्ड और पेट्यूनिया साथ हो जाए, आपका आंसर कौन सा होगा आप लोगों का थर्ड आंसर। तो आपका 75 का भी आंसर क्या है आप लोगों का थर्ड आंसर है। Perfect and very good. Next आप लोगों से बात की जा रही है यहाँ पर कोल्ड ब्लडेड के बारे में। देखिए दो टाइप के जानवर होते हैं, एक होते हैं वार्म ब्लडेड, एक होते हैं कोल्ड ब्लडेड। तो ह्यूमंस को छोड़ते हुए, ह्यूमंस हम तो वार्म ब्लडेड में आते हैं भाई, तो हम तो हैं ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। हमारी डॉल्फिन भी मैमल्स में आती है तो ये भी नहीं हो सकता है आप लोगों का। व्हेल भी मैमल्स में आती है तो ये भी नहीं हो सकता है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आप लोगों का फर्स्ट आंसर। तो 76 का आपका कौन सा आंसर होगा आप लोगों का फर्स्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट आप लोगों से बात की जा रही है किस चीज के बारे में? 77 सवाल। देखिए मैंने आपको 100% गारंटी के हिसाब से बताया था, मैंने आ, आपने ए बी टिक करा है तो ए बी नहीं होगा आप लोगों का, पैट्यूनिया होगा वहां पर। मैंने आप लोगों से 100% बोला था कि भाई डाइजेशन से तो सवाल आएगा ही आएगा। मैंने आपसे बोला था कि डाइजेशन से तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। मैं डायरेक्ट आंसर्स बताती चलूं, ठीक है, मैं आपको अभी डायरेक्ट आंसर बता देती हूँ। 77 का है आप लोगों का, 77 का आप लोगों का आंसर है आप लोगों का फोर्थ ऑप्शन। आपका फर्स्ट ठीक है, आप लोगों का सेकंड ठीक नहीं है, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा that is your fourth option. तो मैं एक काम करती हूँ, मैं जल्दी जल्दी से आपको आंसर्स बता देती हूँ। मैं एक्सप्लेन तो करूंगी अभी आधे घंटे बाद सारे के सारे सवालों को, तो अभी हम सिर्फ आंसर्स देख लेते हैं, बाकी चीजें मैं आपको बाद में बताती चलूंगी। आपसे यहाँ पर बात की जा रही है किस चीज़ के बारे में, नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में। तो देखिए थोड़ा टाइम तो मुझे पढ़ने में भी लगेगा क्योंकि मैंने नहीं पढ़ा है इससे पहले। देखिए नाइट्रोजन फिक्सेशन का मतलब होता है जब कभी भी आप एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट करते हो। ये कॉन्सेप्ट भी मैंने आपको बताया था मेरे प्यारे साथियों कि जैसे हम कच्चा खाना नहीं खा सकते, वैसे हमारे जो प्लांट्स हैं वो भी कच्चा खाना नहीं खा सकते।
नहीं नहीं मैम उस पर चाहिए थी। हाँ मैं आप जाइए। अरे मैं इधर।
टेलीग्राम है?
So hello friends, hello, मैं कहीं नहीं गई हूँ, एक्चुअली थोड़ा सा नेटवर्क इशू था हमारे साथ, अब वो ठीक हो गया है। बस मुझे एक मिनट का टाइम दीजिए, मुझे क्लास दोबारा लगानी पड़ेगी। There is some network issue in the class, I am so sorry for that, I am right here in front of you dear. बस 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 मैं आ गई हूँ, जल्दी से आ गई हूँ। हेलो हेलो हेलो, तो फटाफट से एक बार हम देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन पेपर। बस मुझे एक मिनट का टाइम दीजिए ताकि मैं आपका क्वेश्चन पेपर खोल पाऊँ। थोड़ा सा नेटवर्क इशू हो गया था। Okay okay, thank you thank you thank you so much dear wait करने के लिए। सो I guess मैं आप लोगों को अभी तक कितने क्वेश्चंस बता चुकी हूँ, मैं आपको बता चुकी हूँ हमारे 71 क्वेश्चन हम बता चुके थे। हम हमारा ये आ, सवाल सॉल्व कर रहे थे और मैंने आपको बताया था यहाँ पर किस चीज़ के बारे में, आप लोगों के बाइसेक्सुअल प्लांट्स के बारे में, जिसमें महिलाएं और नर दोनों ही होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर था मस्टर्ड रोज और आप लोगों का पेट्यूनिया। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। देखिए अगर मैं आप लोगों से बात करती हूँ किस चीज़ के बारे में, अगर मैं आप लोगों से बात करती हूँ यहाँ पर फर्स्ट आंसर था आप लोगों का identify the set of organism जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं। आप लोग क्या टिक करके आए हो इसका? सभी के सभी स्टूडेंट 76 में करवा चुकी थी, है ना, अभी करवाया तो था। देखिए आपका जो वेल है, आप लोगों का जो ह्यूमन है, अगेन आप लोगों का जो डॉल्फिन है, these comes under the category of mammals, so these are not cold blooded at any cost. तो आप लोगों को जो सही जवाब होगा, हम स्नेक और फ्रॉग देखकर हम आंसर बिल्कुल ठीक करके आ सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका फर्स्ट आंसर। 77 का मैं बता चुकी थी, 77 का जो आपका आंसर होगा आप लोगों का फोर्थ आंसर होगा, क्योंकि पाचक रसों को क्रिया करने के लिए अम्लीय माध्यम की आवश्यकता होती है। इस बात से हमारे फर्स्ट वाले सेंटेंस का कोई खास ताल्लुक है नहीं, तो 77 का हम डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट करके आएंगे। अब हम बताने वाले हैं आप लोगों को, अच्छा 78 पर थी मैं, हाँ आपसे बात की जा रही है किस चीज़ के बारे में, नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में। तो जब कभी भी आप लोगों से नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में बात करते हैं तो मैंने जैसे कि बताया था कि जैसे हम लोग कच्चा खाना नहीं खा सकते, वैसे हमारे प्लांट लोग भी कच्चा खाना नहीं खा पाते हैं और वो क्या करते हैं, उनको फिक्स करवाते हैं। करेक्ट आंसर है आप लोगों का थर्ड आंसर। 79 की अगर मैं आप लोगों से बात करूं, at which position does a spring have the least potential energy, तो अगर स्प्रिंग के केस के बारे में बात करी जाती है और आप लोगों से पोटेंशियल एनर्जी पूछ ली जाती है तो आप लोग हमेशा और हमेशा ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, जब आप स्प्रिंग को ग्राउंड पे रखोगे तो उसकी कोई हाइट नहीं होगी और ग्राउंड पे रखोगे तो थोड़ा बहुत मूवमेंट रहा होगा। जब कभी भी हम पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारी हाइट। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का the spring is neither compressed nor pull and it's lying on the surface. Direct था जब मैंने पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी आपको क्लास में पढ़ाई थी तो ये चीज़ बताई थी कि पोटेंशियल एनर्जी के लिए हाइट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, तो हाइट मैटर्स एक्चुअली।
किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो भाई स्क्रीनशॉट ले सकते हो फटाफट। चले नेक्स्ट हम आपसे बात करते हैं किस चीज के बारे में। हमारा अस्सीवां सवाल, मैंने आपसे बताया था आप लोगों को फंडामेंटल यूनिट से हर हालत में सवाल पूछने के लिए आएंगे और आए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिस जिसने अभी तक भी वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो ये तीनों काम तो कर दो भाई, और फटाफट से आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि अभी आप लोगों को हर सब्जेक्ट के हिसाब से एनालिसिस भी देखने के लिए मिलेगा, सबसे पहले, सबसे तेज और सबसे आसान भाषा में। तो अगर मैं आपसे बात करती हूँ समान भौतिक राशि को मापने के लिए, तो KG metre per second square, KG metre square second square, और राइट जूल पर सेकेंड और KG metre square second square. आप लोगों का जो करेक्ट आंसर होगा that is your third answer. 6:45 तो अभी नहीं पढ़ा पाऊंगी, हाँ 7 बजे से मैं आप लोगों का डिटेल एक्सप्लेन करूंगी Science के बारे में, डिटेल Science. तो अभी 7 बजे आप मेरे साथ फिर से जुड़िएगा, मैं आपको एक एक क्वेश्चन का आंसर डिटेल में बताऊंगी। जल्दी से देख लेते हैं, हमारे पास 10 सवाल और हैं, बाकी टीचर्स भी हैं अपना अपना सब्जेक्ट बताने के लिए। तो अगर मैं आप लोगों से 81 के बारे में बात करती हूँ, which of the following statement among the cell of living organism is correct? Microscopic होती है, सेल वॉल होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है। तो 81 की अगर मैं आप लोगों से बात करती हूँ तो हम लोगों का जो करेक्ट आंसर है, हम सबके पास सेल मेम्ब्रेन तो होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन सबके पास नहीं होती, सेल वॉल सबके पास नहीं होती। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का ओनली डी। ठीक है जी, फटाफट। Science हार्ड नहीं था यार, Science तो बढ़िया था, Science बिल्कुल भी हार्ड नहीं था अगर सही समय पे एक एक चीज पढ़कर चलते, क्योंकि Science के बड़े सारे स्टूडेंट्स हैं जो बड़े खुश हो रहे हैं कि मैम Science का पेपर आसान आया था, क्योंकि उन्होंने क्लास में ध्यान दिया है। चलिए नेक्स्ट आप लोगों से बात करी जाएगी किस चीज़ के बारे में, फेदर के बारे में। तो देखिए जब कभी भी आपको कोई बॉडी ऊपर से नीचे गिरा दी जाती है तो ये आप लोगों का फ्री फॉल का केस है, और फ्री फॉल पर किसी भी प्रकार का कोई भी फोर्स नहीं लगता। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का जीरो। इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि फ्री फॉल का केस है, मैं अभी कोई भी चीज ऊपर से नीचे गिरा दूं that is free fall, zero आप लोगों का आंसर रहा होगा। जल्दी से बढ़ते हैं हम हमारे 83 की तरफ और 84 की तरफ। हाँ भाई, आपसे बात की जा रही है एन आयन। देखिए एक्स थ्री पॉजिटिव का मतलब है कि भाई ने 3 इलेक्ट्रॉन को दान करा होगा, उन्होंने एक एलिमेंट बनाया जिसका एटॉमिक मास था 27 और सॉरी और एटॉमिक नंबर था 13। तो 13 एटॉमिक नंबर होता है हम लोगों का किसका, एल्यूमिनियम का। समझ जाइए बात। तो 83 का जो आप लोगों का ऑप्शन होगा, जब इसने एलिमेंट बनाया होगा तो इसने अपने 3 इलेक्ट्रॉन लूज करे होंगे, तो भैया 13, 10 और 14 आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। 83 का जो आंसर है वो है आप लोगों का सेकंड ऑप्शन। मैम 81 का थर्ड ऑप्शन सही लग रहा है।
जरा एक बार दोबारा से पढ़ना, क्या सारे के सारे इतने छोटे होते हैं कि उन्हें हम खुली आंखों से नहीं देख सकते? आप मुझे मेरी खुली आंखों से देख पा रहे हो, प्लांट्स को खुली आंखों से देख पा रहे हो, तो आप सभी जिंदा चीजों के बारे में ऐसे कैसे कह सकते हो? आपका जो ऑस्ट्रिच का अंडा होता है उसको भी हम सेल कंसिडर करते देख पाते हो ना उसको खुली आंखों से। First answer would not be correct. Uma Sharma जरा एक बार दोबारा से पढ़िए, उसके बाद बात करना। नेक्स्ट आप लोगों से बात की जाएगी किस चीज के बारे में आप लोगों से बात की जाएगी। यहाँ पर आप लोगों को दिया रखा है क्या चीज, आप लोगों का करेक्ट टाइम दे रखा है डिकम्पोजिंग के लिए। ये क्वेश्चन थोड़ा ईवीएस से संबंधित सवाल पूछने के लिए आया था। मैंने आपको पहले भी बोला था कि साइंस के बड़े सारे टॉपिक कॉन्साइड करेंगे ईवीएस के टॉपिक से, तो अगर ईवीएस की क्लास बढ़िया तरीके से पढ़ी होगी तो साइंस एकदम मक्खन लग रही होगी। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देना चाहती हूँ, आप लोगों का प्लास्टिक बॉटल को बड़े सारे साल लग जाते हैं, तो हमें बस यही पता लग गया कि ए का तो फिफ्थ ऑप्शन होगा ही होगा, ठीक है। सिल्क का जो स्कार्फ होता है मेरे प्यारे साथियों, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, सिल्क सिल्क का जो स्कार्फ होता है उसको लगभग लगभग अगर देखा जाए तो दो से तीन साल, तीन से चार साल लग जाते हैं। तो हम बी का ऑप्शन जा सकते हैं फोर्थ की तरफ, तो आपका करेक्ट आंसर होगा थर्ड आंसर। इसका करेक्ट आंसर होगा आप लोगों का थर्ड आंसर, ठीक है। तो 84 का आप लोगों का आंसर वुड बी थर्ड। चलें बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। Which of the following cell organelle contain their own DNA. ये सवाल मैंने पता नहीं कितनी बार अपनी क्लास में करवाया और मैंने आपको हमेशा बताया था कि जिनके पास खुद का डीएनए होता है उनको हम सेमी ऑटोनोमस के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? Semi autonomous. तो what would be the answer? तो देखिए यहाँ पर हंड्रेड और हंड्रेड परसेंट करेक्ट पेयर क्या होगा आप लोगों का? इसका करेक्ट पेयर होगा आप लोगों का प्लास्टिड भी होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है और आप लोगों का न्यूक्लियस भी होता है। तो ये तीन जोड़े, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा यहाँ पर A B N C. Vacuole में किसी भी प्रकार का कोई भी खुद का डीएनए नहीं पाया जाता, तो थर्ड ऑप्शन तो होगा नहीं, जो बचा है उसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। देखिए थोड़ी सी बफरिंग हुई थी पर अब किसी भी प्रकार की कोई भी बफरिंग नहीं। हम्म, हम्म। कैसा रहा अब आपका पेपर, जल्दी बता दो अच्छे से बिना टेंशन के। मेरे हिसाब से तो पेपर काफी बढ़िया आया हुआ था, कोई परेशानी नहीं थी पेपर में डियर, पेपर बढ़िया था, एकदम मस्त था पेपर। तो फटाफट से मैं टिक करती रहती हूँ और टिक करके चली जाऊंगी मैं आपको और आपको ये प्रोवाइड करवा दूंगी, ठीक है। अगर मैं आप लोगों से 62 की बात करती हूँ तो 62 में हम लोगों ने स्टील का एक्सपेरिमेंट करवाया था अपने बच्चों से। हम नहीं चाहते हमारे बच्चे ज़बरदस्ती का अनुशासन करते घूमें। 64 का जो आप लोगों का आंसर था वो था इस हिसाब से आप लोगों का साइंस और मैथ एक साथ नहीं पढ़ाई जाती, बी एंड सी ऑप्शन था। एक बार टैली कर लीजिए, टैली कर लीजिए। 65 का जो आप लोगों का आंसर है that is your fourth option. 66 का आंसर है आप लोगों का फर्स्ट आंसर। 67 का आंसर है आप लोगों का फोर्थ। 67 का फोर्थ आंसर है, जरा देख लो एक एक बार।
68 का जो आपका आंसर है वो फोर्थ है। 69 का जो आंसर है इसमें मुझे डाउट है क्योंकि मेरे हिसाब से जो आप लोगों की विषय वस्तु वैधता होती है उसमें नई नई चीजें मिलती रहनी चाहिए। आपको बिल्कुल एज अप्रोप्रिएट कंटेंट बच्चे को देना होता है, एकदम सही कंटेंट देना होता है। तो मेरे हिसाब से तो ये थोड़ा डाउटफुल है, बट करेक्ट ऑप्शन ABC लगा लो, ये थोड़ा डाउटफुल है। देखिए जो मैं डाउटफुल हूँ क्योंकि एक आध क्वेश्चन तो आपकी मैम से भी थोड़ा कंफ्यूज हो सकता है ना, मैम थर्टी आउट ऑफ थर्टी नहीं कर सकती, मैम कर सकती हैं, लेकिन ये थोड़ा सा डाउटफुल है। मुझे लग रहा है कि एक नंबर मुफ्त का मिलना चाहिए आप लोगों को यहाँ पर। सेवेंटी की अगर मैं आप लोगों से बात करती हूँ तो सेवेंटी आप लोगों का जो आंसर था वो था आप लोगों का सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ, आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, इधर आ जाओ। सारी दुनिया को पता है रेड फॉस्फोरस के बारे में बात हो रही है। थायराइड एड्रिनल जो पिट्यूटरी से आप लोगों की होती हैं। यहाँ पर क्ले 73 का है आप लोगों का थर्ड आंसर। 74 की अगर मैं आप लोगों से बात करती हूँ तो 74 का है आप लोगों का लाइट आपकी हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। 75 का आप लोगों का थर्ड ऑप्शन है। आ चुके हैं नवनीत सर भी हमारे साथ। तो नवनीत सर, कैसा रहा सेकंड पेपर बच्चों का?
बच्चों का पेपर मॉडरेट बता रहे हैं।
हाँ सर, ये पेपर थोड़ा सा मुश्किल आया है, अभी मैं जैसे बच्चों से बात कर पा रही थी। तो डियर स्टूडेंट्स, दोबारा फिर से सारे क्वेश्चंस बताऊंगी। अभी आधे घंटे बाद सेशन होने वाला है मेरा, जहां पर मैं आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन बताऊंगी। और किसी को किसी भी सवाल में कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। सबसे पहले तो ये पीडीएफ मैं आपको भेजूंगी फटाफट से, तो मैं पीडीएफ खुद को भेज लेती हूँ पहले ताकि आपको भेज पाऊँ। ऐसा कुछ है जो डाउट है आप लोगों का, आप मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि सुबह वाली पारी में तो देखा जाए तो काफ़ी अच्छे सवाल देखने के लिए मिले थे। ठीक है मेरे प्यारे साथियों, तो सुबह वाली पारी में काफ़ी अच्छे सवाल देखने के लिए मिले थे आप लोगों को, और मैं उम्मीद करती हूँ भाई कि अभी भी ज़्यादा अच्छे सवाल देखने के लिए मिल सकते हैं। थोड़ा सा पेपर लेंदी था, ये बात मैं मानकर चल रही हूँ, लेकिन भाई साइंस में ऐसा कुछ नहीं था जिसकी वजह से आपको घबराना पड़े। सनी सर को भी थोड़ा टाइम लग रहा है अभी, पहले Hindi वाले सर, क्योंकि एक्चुअली क्वेश्चन पेपर मिलने में थोड़ा सा मुश्किल पड़ रही है हमें। uh, एक ही क्वेश्चन पेपर आया था जो हिमानी मैम क्लास में लेकर आ गई, तो मुझे भी यहाँ पर आकर ही सॉल्व करना पड़ा। तो हो सकता है एक दो आंसर में थोड़ा ऊंचा नीचा हो, बट uh, पूरे पूरे uh, मैं मान सकती हूँ थर्टी में से ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट बिल्कुल करेक्ट होंगे आप लोगों के। रेड फॉस्फोरस मैंने यही तो लगाया, हर्षी, रेड फॉस्फोरस ही तो लगाया था मैंने, मैंने कुछ और लगा दिया क्या जल्दी जल्दी में? I think मैंने रेड फॉस्फोरस ही लगाया है।
देखिए यहाँ पर आप लोगों से पूछ रहा है किस चीज़ के बारे में, यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किस पदार्थ में माचिस के निघर्षण पृष्ठ पर विद्यमान होते हैं। जो माचिस का रेड वाला हिस्सा होता है, आपसे उस चीज के बारे में बात हो रही है, ठीक है। जो माचिस का रेड वाला हिस्सा होता है, आपसे उस चीज के बारे में बात पूछी जा रही है। Maths थोड़ा लेंदी हो सकता है, हाँ Maths लेंदी होगा क्योंकि आपको सॉल्व करने में थोड़ी दिक्कत पड़ेगी। जरा देख लेते हैं एक बार, हो सकता है। डियर स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोगों का रेड फॉस्फोरस होता है और पोटेशियम क्लोरेट भी पाया जाता है, ठीक है। तो देखिए रेड फॉस्फोरस तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पाउडर्ड ग्लास ना, ग्लास भी बिल्कुल सही बोल रहे हो यार, सॉरी सॉरी सॉरी, इसका आंसर आप लोग थोड़ा ठीक कर दीजिए। Thank you so much Harshi, मैंने यहाँ पर ग्लास पाउडर तो देखा ही नहीं, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का फोर्थ आंसर। गुड, इसको एक बार करेक्ट कर लीजिए। I am so sorry, बस मैंने यहाँ पर ग्लास देखकर मैं थोड़ा आगे बढ़ गई, मैंने रेड फॉस्फोरस नहीं देखा है। आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का red phosphorus plus glass powder, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों का पोटेशियम क्लोरेट भी उपस्थित होता है, अगर आंसर में पोटेशियम क्लोरेट होता तो वो भी होता है। Thank you thank you thank you so much dear, thank you so much. हाँ glass powder is given, but मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वाला भी ऑप्शन ठीक है क्योंकि मैंने आपको क्लास में ये भी बताया था, ग्लास पाउडर भी सही है आप लोगों का, फॉस्फोरस भी सही है, मैग्नीशियम भी सही है आप लोगों का, पोटेशियम क्लोरेट भी सही है। आ, मेरे हिसाब से तो देखिए ग्लास पाउडर गिवन है, मैंने देखा है पाउडर्ड ग्लास है, और ग्लास पाउडर मुझे थोड़ा सा ही देखना पड़ेगा, मैं सिक्स फोर्टी फाइव पर आपको मिलूंगी। मेरे हिसाब से तो यार ये मच बेटर आप लोगों का ये वाला होना चाहिए, लेकिन आंसर तो हमारा ये भी शो कर रहा है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताऊंगी, मेरे ख्याल से भी आप लोगों का आंसर मच बेटर वाला आपका फर्स्ट है, रेड फॉस्फोरस और मैग्नीशियम, क्योंकि रेड वाले कवर की बात कर रहा है। और यहाँ पर पाउडर्ड ग्लास होता है, यहाँ पर क्या होता है आप लोगों का पाउडर्ड ग्लास होता है, मेरे ख्याल से भी फर्स्ट ऑप्शन है। बाकी मैं आप लोगों को एनसीईआरटी में फर्स्ट गिवन है ना, तो आप you will go with the first answer. वही तो रेड फॉस्फोरस प्लस मैग्नीशियम मुझे देखकर ही वो लग रहा था, लेकिन इनकी बात भी गलत नहीं है। एसएसटी अभी पता नहीं कब होगा, बट मैं Science का डिटेल एक्सप्लेनेशन अभी आपको करवाऊंगी आधे घंटे बाद। So thank you so much, hand over to Hindi sir. Hindi वाले सर याद कर रहे हैं बच्चे आपको बहुत।
एक मिनट और।
क्वेश्चन भेज रहा हूँ मैं बस।
सर क्वेश्चन पेपर है मेरे पास यहाँ पे, हाँ सारे हैं।
Hindi वाला आ गया, ठीक ठीक है।
ये देखना Hindi है क्या इसमें, पेडागॉजी है, इधर Science है, ये क्या है, Maths है, पेडागॉजी है, Science है, नहीं है सर।
नहीं ये तो पेडागोजी है, इसीलिए तो भेज रहा हूँ ना।
Science के आंसर्स मैं भी भेजती हूँ, आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, बायोलॉजी बाय काजल, जस्ट मैं भी भेजती हूँ। मिला?
आ, कुछ भेज रहा हूँ, वो डायरेक्ट आ नहीं रहा है ना, नहीं तो मैं अब तक भेज चुका हूँ।
मुझे भेज दो, मैं इधर भेज देती हूँ जल्दी से।
मैं व्हाट्सअप ही कर पाऊँगा ना।
आप मुझे व्हाट्सअप करो, मैं इधर टेलीग्राम पे ओपन करती हूँ। Dear students please give us five minutes so that we can have the paper.
ठीक है,
कहाँ पर है? ग्रुप में पर है?
नहीं मैं भेज दे रहा हूँ ना डायरेक्ट, क्योंकि आपको फिर ढूंढना नहीं पड़ेगा। मैंने भेज दिया आपको, व्हाट्सअप कर दिया मैंने।
ओके आप भेजिए, मैं इधर भेजती हूँ। पीडीएफ नहीं है,
पीडीएफ नहीं है, ऐसे ही है, आ जाएगा। कैसे हैं सभी लोग बंधु बांधव, एक बार फटाफट सेशन को शेयर कर दो भाई। और एक बार सभी लोग Hindi वाले सर को नहीं भे को ही भेज दो। बिल्कुल मेरे बाद जो है अभी, क्योंकि पेपर आप लोगों ने दिया ही है तो पेपर का लेवल तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। कहीं ना कहीं पेपर आप लोगों को करने में थोड़ा सा समय लग रहा है। टीचर सभी लोग सॉल्व करेंगे, आपको कोशिश करेंगे कि भाई आ, कम से कम 99% एक आध क्वेश्चन का तो नहीं कहते, क्योंकि अब जल्दी तो है ही, आप लोगों का टाइम ना जाए, तो 99% कम से कम आपका जो पार्ट है ना वही वो सही हो जाए। इस चीज़ को लेकर के हम लोग प्रयास कर रहे हैं। तो कहाँ पर भेज रहे हैं इसको आप? हम्म। तो आप लोग जुड़ते रहिए, फटाफट सेशन को भी शेयर करते रहिए। और जैसा कि मैं अभी सेंटर पे भी गया था और सेंटर पे जाने के बाद बच्चों से मेरी बात हुई तो बच्चों ने यही कहा है कि जो आपका पेपर है, उनका जो पेपर है वो थोड़ा सा मॉडरेट आया है। और आप लोगों ने पेपर का लेवल देखा होगा तो वो भी आपको मॉडरेट ही नज़र आ रहा होगा। तो अभी Hindi का जब मैं पेपर करवाऊंगा तो उससे भी आप लोगों को थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। ये चेंज हो सकता है क्या?
मैं ट्राई कर रही हूँ। अब
इस पे अगर आ जाएगा तो हो जाएगा।
मैं लेकर
चलिए, यस, वेरी गुड।
थैंक यू सर, मैं लगा रही हूँ आपके क्वेश्चन पेपर।
चलिए, जो भी क्वेश्चन है इसको आप देखते रहिए। और क्वेश्चनों के बारे में मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है ये डायरेक्ट मैं आपको एक पैराग्राफ और एक पोयम और उसके साथ साथ में पैडागोजी के क्वेश्चन मॉर्निंग शिफ्ट में या हम कहें पहले पेपर में जो आपका क्वेश्चन आया था उसके हिसाब से पेपर वाज टफ बिल्कुल कह सकता हूं मैं।
Thank you, thank you, thank you so much.
बहुत ज़्यादा टफ तो नहीं कहूँगा मैं इसको, लेकिन मैं इसको कह सकता हूँ कि मॉडरेट था।
एक सेकेंड। अमोस आर्ट कैफे, वहां पर सेल के बारे में पूछा गया था, लेकिन बहुत सारे सेल को हम सिंगल यूनिट कंसिडर करते हैं। ऑस्ट्रिच का सेल, ऑस्ट्रिच का एग सेल माना जाता है, जो कि सबसे बड़े साइज का होता है, जिसे हम अपनी आंखों से देख सकते हैं।
चलिए मैं यहाँ पर कुछ इनके क्वेश्चन करवा देता हूँ, क्वेश्चन मिला लेना आप लोग। देखिए यहाँ पर 100 से लेकर के 105 तक के क्वेश्चन,
सर इसको ना जितना जूम हो सके उतना
मेरे ख्याल से कहीं पेपर सेकंड का तो नहीं आ गया क्या ये?
पेपर सेकंड ही तो सॉल्व करता है।
नहीं, सेकंड का मतलब 100 से शुरू है, मतलब इससे पहले पैडागोजी रहा होगा। चलिए मैं एक पोयम देख लेता हूँ आप लोगों के लिए, पहले बच्चों को दिख नहीं रहा, मैं पढ़ देता हूँ एक बार।
हाँ हाँ हाँ, तो इसको जूम कर लो, दिख नहीं रहा बच्चों।
देखो एक एक क्वेश्चन मैं थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करता हूँ, इससे ज़्यादा शायद जूम हो जाएगा तो ठीक है। ओके, यहाँ दिया है एक पोयम है छोटी सी कि जिन्हें सपने अपने पाने हैं बन जाते वो दीवाने हैं, गर लक्ष्य जो साधा है तूने उसे पाने की कोशिश तू कर, आग चल आगे बढ़ तूफानों से ना डर, चल कश्ती उठा सागर में उतर, है रात अंधेरी फिक्र है क्या, एक दिन आएगी अपनी शहर, चल कश्ती उठा सागर में उतर। तो यहाँ पर आगे बढ़ने के लिए बात की गई है, एक छोटी सी पोयम है और इसके माध्यम से आपको क्या क्या प्रश्न पूछे गए हैं उन पर हम लौट करके आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन क्या पूछा गया है कविता के माध्यम से, तो देखो कहा गया कविता के अनुसार अपने स्वप्नों को पूर्ण करने के लिए आवश्यक है कि भाई हमारे लिए निष्ठा और इच्छा शक्ति होना चाहिए। स्वप्न देखना, धन संपदा होना या अनुकूल परिस्थिति होना भी नहीं, सबसे ज़्यादा हमारे लिए इच्छा शक्ति और निष्ठा का होना जरूरी है जो भी हम काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर हाँ कोई बात नहीं, जहाँ किसी में 121 से स्टार्ट अभी बता देते हैं। दूसरा है जीवन में सुख दुख आशा निराशा की स्थिति मानव को हरा देती है, मानव को सशक्त बना देती है, सदैव बनी रहती है, सदैव नहीं रहती है। कह रहे हैं कि जीवन में सुख दुख आशा निराशा की स्थिति कैसी है, सदैव मानव में बनी रहती है ना, ऐसा नहीं कि सशक्त। अब देखो ये पैराग्राफ को एक बार ध्यान से पढ़िए जरा, क्या कह रहा है यहाँ पर। कह रहा है जिन्हें अपने सपने पाने हैं वो दीवाने हो जाते हैं, कोशिश करते हैं, तूफानों में बढ़ते हैं, अंधेरी रात है फिक्र क्या है, मतलब सुख दुख आते रहते हैं, एक दिन अपना आएगा, चल कश्ती उठा सागर में लहर। तो कविता के अनुसार यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, ये सदैव बनी रहती है, हमें आगे बढ़ना चाहिए। अगला कह रहा है शहर का अर्थ क्या है, सुबह शाम निराशा या रात, एक दिन अपनी सुबह होगी। क्या होगी? सुबह होगी, एक दिन अपनी सुबह होगी। हाँ अब चलते हैं जरा यहाँ पर हम, भाई इतना बड़ा, आगे के क्वेश्चनों को हम देखने की कोशिश करते हैं। चलिए जी, आगे का क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहां दिया है। हम्म कविता में कौन सी पंक्ति मनुष्य के मनोबल को बढ़ाती है? कविता में कौन सी पंक्ति मनोबल को बढ़ाती है? गर लक्ष्य जो साधा है तूने, एक दिन आएगी अपनी शहर, चल कश्ती उठा सागर में उतर, जिन्हें अपने सपने पाने हैं। तो भाई देखो, चल कश्ती उठा सागर में उठ, उतर, यहां पर दिया है गर लक्ष्य साधा है तूने, एक दिन आएगी अपनी शहर, मतलब अपनी भी सुबह आएगी। यहां पर दिया जाता है अगला आंसर, यहां पर कौन सा हो जाए, चल कश्ती उठा सागर में उतर, ये तो बात की जा रही है, मनोबल बढ़ा रहा है कौन सी पंक्ति? एक दिन आएगी, सहारा दिया जा रहा है, आगे बताया जा रहा है यहां पर कि एक दिन आएगा। भाई विश्वास दिलता है ना, मनोबल बढ़ता है, काम करते रहो, एक दिन आएगा ही आएगा। कविता के मुख्य स्वर के रूप में कौन सा काव्यांश उचित है? जो सीधा जो साधा है तूने, एक दिन आएगी, है अंधेरी रात, सागर में उतर। कविता के मुख्य स्वर के रूप में कौन सा वाक्यांश है? मुख्य स्वर कैसा है? यहां पर मुख्य स्वर अगर कहा गया है जो साधा है तूने, एक दिन आएगी, है अंधेरी रात, सागर में उतर। यहां पर हमारा क्या है, जो चीजें साधी हैं तो उसको हमें पूरा करना है। फिक्र का समानार्थी शब्द क्या है? यहां पर देखा जाएगा तो क्या हो जाएगा, सशक्त मतलब होता है स्ट्रांग, बिल्कुल होता है स्ट्रांग। अभी देखो जो भी क्वेश्चन आ रहा है वो मैं करवा रहा हूं, आगे जितना भी आता रहेगा करवाऊंगा। फिक्र मतलब क्या, फिक्र समानार्थी क्या है? फिक्र का समानार्थी जो होता है वो चुनौती, डरना और चिता नहीं होता, बल्कि चिंता होता है, बी हो जाएगा। अब जरा यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आप लोगों के सामने हैं, इसको हम कर लेते हैं। जो भी क्वेश्चन जैसे जैसे आ रहे हैं वैसे वैसे मैं करके आपको दिखा रहा हूँ। बाकी इसका एकदम वैसे तरीके से क्वेश्चन से अपने में मिला लीजिएगा, है ना। अगर इसका एक मैं आपको अलग से दूंगा एनालिसिस, जिसमें मैं एक जगह करके इसको सही से बनाऊंगा, उसमें दूंगा ही दूंगा। अभी पहले इसको मिला लीजिए एक बार। शिक्षार्थी क्या करती है, इस उदाहरण को पढ़ें और उदाहरण से मेल खाती हुई युक्ति का चयन करिए। बड़ा ध्यान से समझिएगा, लगभग मॉर्निंग शिफ्ट में भी ऐसा ही पेपर आया था। तो कहते हैं कि यदि मुझे किसी का अर्थ समझ में नहीं आता है तो मैं देखने का प्रयास करती हूं। मस्तिष्क की भ्रमित स्थिति, विन्यास पर ध्यान देना, अभ्यास के अवसर नहीं। भाई संदर्भ सामग्री में अगर मदद लेते हैं तो हमारा अर्थ समझने में आसानी हो जाती है। मतलब अगर ऐसा वाला प्रश्न आपको दिख रहा है तो वहां पर आंसर क्या लगाएंगे, ए हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, देखो कह रहा है कि नैदानिक परीक्षणों, मतलब देखो शब्द को सिर्फ बदला है, निदान परीक्षण या नैदानिक शब्द का प्रयोग किया गया। निदान में हम क्या करते हैं, पता लगाते हैं। तो भाई क्या है, गलतियों की पहचानने की योग्यता। अब शिक्षार्थी अपनी भाषा संबंधी गलतियों की पहचानने की योग्यता क्या है, नैदानिक परीक्षण। अब श्रेणीबद्ध करना, सारांशीकरण करना, मजबूत करना नहीं होगा, क्या होगा, पहचानना, क्योंकि नैदानिक परीक्षण का काम ही क्या होता है, पता लगाना। सिंपल है। यहां आंसर कुछ बच्चे ए बता रहे हैं। नैदानिक परीक्षण का प्रयोग किसके आकलन के लिए किया जाता है, कमियों का पता लगाने के लिए ना। तो ये रहा ना, कमियों को पता लगाने के, गलतियों संबंधी स्वयं की पहचान करने की। तो भाई कमियों का पता लगाने के लिए करते हैं, तो सही आंसर कौन सा हो जाता है, फोर हो जाता है। सिंपल है। अगले पर चलते हैं जरा। ओह, एक पैराग्राफ है, अभी खत्म हो जाएगा क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसको मोबाइल से ही अभी खींच के लाया हूं तो थोड़ा सा आपको ऐसा दिख रहा होगा, कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी क्या कह रहा है देखो, Hindi फर्स्ट ही है। इसमें आप लोगों के सामने एक प्रश्न ये दे रहा है कि कहते हैं कि मनुष्य ने, देखो दिख नहीं रहा फिर भी मैं सुना देता हूं एक बार फटाफट, कोई बात नहीं, आंसर जल्दी जल्दी बता दूंगा, अभी मैं सेंटर से ही आ रहा हूं, आप लोगों के सामने डायरेक्ट सॉल्व कर रहा हूं, बिल्कुल सही करेंगे, कोशिश करते हैं। कहते हैं मनुष्य ने नौ से दस हजार साल पहले बौद्धिक दृष्टिकोण की खोज की थी, वह भक्ति मार्ग थी और वह मानव इतिहास के दौर के लोगों के सबसे बुद्धिमान थे। पहले ही कहा कि आध्यात्मिक दुनिया का महत्व बहुत अधिक है, फिर भी सापेक्ष दुनिया पूरी तरह से महत्वहीन नहीं है। मतलब ये जो कुछ भी दिखाई देती है ये बिल्कुल महत्वहीन नहीं है। जब सुदूर अतीत में मनुष्यों ने महसूस किया कि कर्म योग और ज्ञान योग उन्हें सच्ची प्रगति प्राप्त करने में मदद नहीं करेंगे, तो उन्होंने तुरंत भक्ति योग को अपना लिया। उन्होंने अनुभव किया कि भक्ति ही उनके एकमात्र मार्ग है। मनुष्य आज अपने किस विकसित कम और ज्ञान योग के कारण और भी आगे बढ़ गया है। इस प्रकार अपने पूर्वजों की तुलना में वह भक्ति के मार्ग पर चलने की आवश्यकता को अधिक तेजी से महत्व महसूस करेगा और यह कम काम और भी ज्ञान का योग का उज्जवल पक्ष है। यानी क्या कह रहा है, यह कर्म और ज्ञान योग का उज्जवल पक्ष है, यानी ये दोनों योग भक्ति मार्ग को और मजबूत कर देंगे। तो भाई इसको थोड़ा सा मैं कर देता हूं एक बार और बड़ा, अरे हो जा, कहाँ चला जा रहा, अरे भाई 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 रुक जा, गजब खेला हो गया है। प्रश्न क्या कह रहा, प्रश्न आप लोगों के सामने है। हाँ, कह रहा है कि इस दौर के लोगों ने सबसे बुद्धिमान थे। वाक्य में रेखांकित अंश को किस दौर के लोगों की चर्चा की गई है? बौद्धिक दृष्टिकोण खोजने वाले धनी लोगों की, नौ दस हजार वर्ष पूर्व लोगों की। देखो नौ दस हजार वर्ष पूर्व लोगों की बात ही नहीं की गई है, बात की गई है मानव इतिहास में लक्ष्य प्राप्त करने वाले लोगों की, मानव इतिहास में नाम दर्ज कराने वाले लोगों की, इनकी बात नहीं की गई। बात किसकी की गई है? बौद्धिक दृष्टिकोण खोजने वाले धनी लोगों की। अब धनी लोग का मतलब यहां पर उसी से है जो प्रयोग किया गया है। अगला यहां पर प्रयोग किया गया है, अगला प्रश्न देखिएगा क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने यहां दिया है। कह रहा है कि भक्ति योग का महत्व वास्तविक प्रगति की प्राप्ति है, सापेक्ष दुनिया की प्राप्ति, दुनिया की प्राप्ति में, कर्म योग की प्रगति में या ज्ञान योग की प्रगति में। तो यहां पर क्या किया गया भाई, भक्ति योग का महत्व क्या बताया गया है, भक्ति योग के बारे में क्या कहा गया है, है ना। भक्ति योग के बारे में बुद्धिमान थे, भक्ति वह भक्ति मार्ग था और इतिहास के इस दौर के लोगों ने सबसे बुद्धिमान थे। मैंने पहले ही कहा है कि आध्यात्मिक दुनिया का महत्व बहुत अधिक है, फिर भी सापेक्ष दुनिया पूरी तरह से महत्वहीन नहीं है। सापेक्ष दुनिया की प्राप्ति में ही बात की गई है, इन्होंने सापेक्ष दुनिया को भी मना नहीं किया है। अब आगे चलते हैं जरा, आगे प्रश्न क्या कर रहा है। अरे थोड़ा और बड़े बड़ा करना पड़ेगा इसको। हाँ, अब दिखेगा यहाँ शायद, ठीक है। दिया गया है यहाँ पर फिल इन the blanks है। फिल इन the blanks के साथ साथ में क्या दिया जा रहा है, कितना बड़ा करूं, अब तो दिखना चाहिए, अब थोड़ा सा बड़ा हो गया है। कह रहा है कि भक्ति और योग भक्ति मार्ग को सशक्त करता है, भक्ति योग और ज्ञान योग, ज्ञान योग राजयोग, कर्म योग ज्ञान योग, कर्म योग भक्ति योग। कर्म योग और कौन सा है, कर्म योग है, भक्ति योग ज्ञान योग नहीं है। कर्म योग और भक्ति योग, कर्म और योग भक्ति योग के बारे में बात किया गया। किसका? कर्म और भक्ति के बारे में बात किया गया ना, कर्म योग और भक्ति के बारे में। गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है कि मानव जीवन का महत्व सर्वाधिक है ज्ञान योग, बौद्धिक दृष्टिकोण, आध्यात्मिक या कर्म योग। इसमें क्या कहा गया है? आध्यात्मिक दृष्टिकोण, क्योंकि चाहे भक्ति का मार्ग हो चाहे कर्म का मार्ग हो, सब जो है आध्यात्म से संबंधित है। तो यहां पर क्या है, बौद्धिक दृष्टिकोण शामिल होगा या आध्यात्मिक?
मानव जीवन के लिए अगर हम बात करते तो यहां पर कौन सा हो जाएगा? चलो बौद्धिक दृष्टिकोण यहां हो जाता है मानव जीवन के लिए। देखो लेकिन पैराग्राफ हमारा क्या कहता है, वह आध्यात्मिक को ही महत्व देता है, उसी को सबसे ज्यादा महत्व दिया गया। मानव जीवन के लिए एकमात्र मार्ग कौन सा है? मानव जीवन के लिए ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग, राजमार्ग, भक्ति मार्ग। क्योंकि यह बताया है कि लास्ट में यह कहा है कि भक्ति मार्ग के द्वारा हम वर्तमान जीवन के सापेक्ष को भी पकड़ लेते हैं। कोई नहीं, अभी सही हो जाएगा आपका। यहां पर क्या हो जाता, मानव जीवन के लिए एकमात्र मार्ग कौन सा है? भक्ति मार्ग, क्योंकि इसके साथ में जीवन के सापेक्ष को भी समझा जा सकता है, ऐसा कि हमारे पैराग्राफ में बताया गया है। कह रहा है यहां पर आगे कि मनुष्य के पूर्वजों ने किस चीज की आवश्यकता को नहीं समझा था, ज्ञान मार्ग के, कर्म मार्ग को, मानसिक विकास के या भक्ति मार्ग को। तो मानसिक विकास, कर्म मार्ग, ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग भी, ज्ञान मार्ग भी और भक्ति मार्ग भी। मानसिक विकास की बात हमारे पैराग्राफ में नहीं दिया गया है, मानसिक विकास के बारे में पैराग्राफ में नहीं दिया गया है। अगले पर देखिएगा, यहां दिया गया है कौन सा युग्म विशेषण और विशेष्य के अंतर्गत आ रहा है। विशेषण और विशेष्य का उदाहरण कौन सा है? तो विशेषण और विशेष्य के बारे में बात करते हैं तो सबसे बुद्धिमान नहीं होगा, उज्जवल नहीं होगा, मानव का इतिहास, क्योंकि मानव शब्द मानव और इतिहास है, मानव शब्द यहाँ होगा विशेष्य और विशेषण हो जाएगा उसके रूप में उसका इतिहास, है ना। इतिहास किसका? तो जिसके बारे में बताया जा रहा है। सबसे बुद्धिमान, अधिक तेज, उज्जवल पक्ष, तो विशेष क्या है? जिसकी विशेषता बताई जाए, तो मानव के इतिहास की विशेषता बताई जाए इतिहास के रूप में। किसकी विशेषता है? तो मानव की। सापेक्ष का विलोम पूछा गया, निरपेक्ष हो जाता, कहाँ दिया निरपेक्ष? ये रहा। चले जी इसको हटाते हैं, एक बार अगले पेज पर चलते हैं, या पिछला पेज है, है कोई पिछला? अच्छा ये रहा। चलो पैडागोजी के क्वेश्चन देखते हैं एक बार हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। प्रश्न देखिएगा, यहाँ पर एक प्रश्न क्या कह रहा है, पैडागोजी के प्रश्नों पर ध्यान दीजिए। नहीं पढ़ा आया है, आप देखो ये क्या कह रहा है, प्रश्नों को जरा ध्यान से समझेंगे, अभी देखे कहेंगे कि हाँ आया है। कह रहा है कि निपुणता परीक्षण सदैव किसका आकलन करते हैं? निपुणता परीक्षण में किसका आकलन किया जाता है? देखो निपुणता परीक्षण में हम संवेदी अधिगम का अनुभव करते नहीं, दैनिक वार्तालाप का अनुभव करते नहीं, जो किस चीज का करेंगे?
अब निपुणता हम वहीं तक है, विद्यार्थियों को जो पढ़ाई गई भाषा है उसका करेंगे या भाषा का वह स्तर जहां तक विद्यार्थियों की पहुंच बन गई है। तो यहां पर जो कुछ निपुणता परीक्षण वो है जहां तक उसकी पहुंच बन गई है उसके बारे में पता लगाना ही हमारा हो जाएगा। अगर बात कर रहे हैं कि एक अध्यापक ने विद्यार्थियों को समूह में विभाजित किया और हाथी पर कहानी पढ़ने के लिए उनके बारे में आयोजित प्रश्नोत्तरी में भाग लेने के लिए कहा, और यहाँ अध्यापक का क्या मंतव्य है, देखो बड़े ध्यान से समझिएगा, चाहे कुछ भी किया हो टीचर ने, लेकिन पढ़ाने से पहले किसी की प्रश्नोत्तरी में भाग लेने के लिए कह रहा है, तो प्रश्नोत्तरी में जब भाग लेंगे या हम कहें कि एक तरीके से एक काम हम और करते हैं, एक क्वेश्चन रह गया तो अगर आगे आएगा तो मैं उसको करवा दूंगा अभी, ठीक है ना, अगर प्रश्न रह गया होगा तो मैं उसको करवा दूंगा, अभी देख लेता हूं, जैसा सामने आ रहा था तो उसको मैंने करवाता गया। देखो इस वाले पार्ट में अगर बात करते हैं, यहां पर सबसे ज्यादा रुचि पैदा की जाती है। जब हम एक तरीके से किसी भी चैप्टर को पढ़ाने से पहले बच्चों को मोटिवेट करते हैं, ये गलत आंसर नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूं, इसको मिला लीजिएगा। लगभग अपनी तरफ से मैं हंड्रेड परसेंट सही देने की कोशिश कर रहा हूं, बाकी यहां पर कोई ऐसा युद्ध तो चल नहीं रहा मेरे भाई, है ना। गलत आंसर बता रहे हैं, सही आंसर बता रहे हैं, क्यों बताऊंगा गलत ये बताओ। चले ये देखिएगा, एक अध्यापक विद्यार्थी को समूह में विभाजित कर हाथियों पर कहानी पढ़ाने से पहले, किसी भी कहानी को पढ़ाने से पहले क्या करना होता है, इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये हो जाएगा टॉपिक के प्रति रुचि पैदा करना। किसी भी कहानी को पढ़ाने से पहले अगर हम कोई प्रश्नोत्तरी कराते हैं, कोई भी चीज करवाते हैं, तो वो रुचि पैदा करने के लिए करवाते हैं, बाद की बातें बाद में होती हैं। अगला दिया गया है कि भाषा की कक्षा में एक विद्यार्थी अवरोध पैदा कर रहा है। क्या कर रहा है भाई? कहीं ना कहीं बच्चों को परेशान कर रहा है। जैसे हमारी क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं कि जो दूसरों को पढ़े पठन पाठन में अवरोध पैदा करते हैं। इस विद्यार्थी के साथ किस तरह का व्यवहार करना चाहिए? इस तरह के विद्यार्थियों को बच्चों को समाधान खोजने के लिए कहना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। समाधान खोजने के लिए अभिभावकों पर निर्भर तो रहने की कोई बात ही नहीं है। विद्यालय प्रशासन को इस विद्यार्थी के बारे में बताना चाहिए। पहले तो अपने स्तर पर हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, बाद में कभी नहीं संभल पाएगा तब जाकर के प्रशासन या उसके घर पर बात करते हैं, है ना। यहाँ दिया गया उद्यमी, उद्यमी जो है विद्यार्थी पर ध्यान देना चाहिए, उद्यमी विद्यार्थी पर ध्यान देना चाहिए। भाई बच्चों को समाधान खोजने के लिए कहना चाहिए। ऐसे बच्चों को जो दुष्टता करते हैं उनको कई सारे ऐसे काम देने चाहिए जो एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करें। धीरे धीरे उनका जो मानसिक स्तर है वो बदलता चला जाएगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। वैसे ये प्रश्न करवा चुका हूं मैं, आप लोग देखेंगे, लेकिन ये प्रश्न करवाए मुझे कम से कम नहीं तो दो महीने हो गए हैं।
और फिर आप लोग ये कह रहे थे सर बिल्कुल 2022-23 वाला करवाओ, नया वाला मत कर, पुराना वाला मत करवाओ, जबकि ये पुराने क्वेश्चनों का पेपर है, पुराने प्रश्नों में आता था ये प्रश्न। विद्यार्थी किस विचार बिंदु पर मानस मंथन करते, देखो नया प्रश्न है, विद्यार्थी किसी विचार पर बिंदु पर मानस मंथन करते हैं, संयोजन करते हैं, प्रारूपण करते हैं, संपादन करते हैं। इसको आपको उसमें भी करवा रखा है, चित्र बनवा के, के। अंततः अपने कार्य की पुनरावृत्ति भी करते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? पठन, श्रवण, वाचन, इसको क्या कहते हैं? लेखन का प्रारूपण होता है, लेखन वाले भाग में आता है। किसी चीज का मानस मंथन करना, संयोजन करना, प्रारूपण करना, संपादन करना, सब किसके अंतर्गत आता है? लेखन के अंतर्गत आता है। जब बैठ करके टेबल पर एक बच्चा बैठा था, चित्र बना करके दिखाया था ना ये वाला क्वेश्चन, आपने अगर किया होगा तो याद होगा कि इसको चित्र बना करके मैंने आप लोगों को इस क्वेश्चन को करवाया हुआ था। और अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने जरा इधर देखिएगा, अभी आपको पता चल जाएगा कि लगभग करवाया हुआ है, लेकिन थोड़ा बहुत तो चेंज होता ही है क्वेश्चन पूछने के तरीके में। अब ये वाला दिया गया है कि एक है अभिकथन और दूसरा है तर्क। पठन और लेखन के कौशल को प्राथमिक स्तर पर क्या कह रहा है, <clears throat> समालोचनात्मक चिंतन में मदद करते हैं। भाई पठन लेखन जो है, पठन और लेखन का कौशल प्राथमिक स्तर पर समालोचनात्मक चिंतन में मदद करते हैं। समालोचनात्मक चिंतन पठन और लेखन का उपकौशल है। अब भाई जब इसमें मदद करते हैं, जो मदद करता है तो उपकौशल है, तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों सही हैं और इसका जो है सही व्याख्या भी है, परंतु की व्याख्या सही है, तो बात सही है, वही है, डी हो जाएगा। अगले पर बढ़ लेते हैं। अब देखो 113वां क्या कह रहा, भाषाई कौशल सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका क्या है। आपको मैंने जब करवा रहा था तो उसमें एक चीज बताया था, जहां पर ड्रिल आए या यांत्रिक आए, नेगेटिव वर्ड आए, काट देना। दूसरा केवल शब्द आएगा, काट देना। नियम वही लगाना है, ठीक है। एक समय पर एक ही कौशल पर ध्यान केंद्रित करें तो बचा क्या है, हम एक कौशल पर एक मात्र या एक जैसा जब आएगा गलत हो गया। बहुत क्या है, समावेशित युक्तियों के माध्यम से, अगर वो शॉर्ट ट्रिक्स भी लगाए होते जो बताया था, तब भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होता। देखो जरा इधर देखो, एक विद्यार्थी ने वर्णात्मक कौशल का प्रयोग करना सीखना है या नहीं सीखा। कोई बच्चा मैंने सिखाया, उसने सीखा है कि नहीं सीखा वर्णात्मक कौशल, इस बात को आकलन करने के लिए अध्यापक को विद्यार्थी के लिए क्या करने के लिए कहना है। अच्छा, आपको ये तो पता होगा ना वर्णात्मक कौशल के अंतर्गत क्या आता है, वर्णन करने में क्या आता है। आपको वर्णात्मक कौशल के बारे में पढ़ाया हुआ है, बोलो हाँ या नहीं। वर्णात्मक कौशल अगर नहीं पढ़ाया तो मैं कहूँगा कि भाई मेरा पढ़ाया हुआ कुछ नहीं आया। वर्णात्मक कौशल नहीं पढ़ाया हो, या ये वाला नहीं पढ़ाया हो, प्रारूपण वाला नहीं पढ़ाया हो, या समालोचनात्मक चिंतन के बारे में नहीं पढ़ाया हो, या ये वाली ट्रिक ना बताई हो, सामने आपके है। जिन लोगों ने क्लास ली है अभी मात्र दस दिन भी पहले, अगर वो कह दें कि नहीं पढ़ाया सर, तब तो बेकार है।
देखो वर्णनात्मक कौशल में होता क्या है, ऐसी घटना के बारे में जो अचंभा करे, मतलब आश्चर्यचकित करे। वर्णन करने वाले शब्दों का प्रयोग में हुई गलतियां, देखो गलतियां शब्द लगाओगे गलत, सीधे कर देना है। दूसरा काम, कहानी पढ़ो और बोध पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दो, प्रश्न उत्तर वाला भी मैंने बताया था, इसको गलत कर देना। तीसरा, पाठ्य वस्तु में आए क्रिया और विशेषण के शब्दों पर गोल घेरा लगाएं, इससे कोई ना वर्णन होगा। वर्णन तो ऐसी घटनाओं को होगा जहां पर बच्चे को अपनी कल्पना से चीजें बतानी पड़े, जहां पर चाट मसाला लगाने का मौका मिले। तो कौन सा हो गया वर्णन? वो होगा जहां पर बच्चों को कल्पनात्मकता विकसित करने का मौका मिले। सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो गया। अब देखो, अब मत कहना कि सर जी कठिन आया था प्रश्न, बट यह है कि आप लोगों ने अगर ध्यान नहीं दिया होगा तो प्रश्न थोड़े चुनौतीपूर्ण हो सकते हैं, ठीक है, मैं ये मानता हूं। अब आगे देखते हैं जरा और कौन सा प्रश्न बचा है अपने पास। हाँ ये रहा, अरे रुक रुक रुक, हाँ ठीक है, आजा आजा आजा। देखो जी प्रश्न थोड़ा आया कि नहीं आया भाई, कुछ ज्यादा बड़ा हो जाएगा तो फिर ब्लर हो जाएगा, दिखेगा नहीं। चलो मैं पढ़ करके बता देता हूं, फोटो खींचते समय थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है। कह रहा कि एक कक्षा सात की अध्यापिका निर्धारित पाठ्यपुस्तक के अलावा, निर्धारित जो पाठ्यपुस्तक है, जो पाठ्यपुस्तक है आपकी किताबों के, उसके अलावा है ना, पुस्तकों के पठन सुलभ करवा रही है। अच्छा, सप्लीमेंट्री के बारे में मैंने आपको कई बार बताया है, सप्लीमेंट्री पठन पठन वाला पार्ट बताया कि नहीं बताया? सही बताना। सप्लीमेंट्री पठन के बारे में बताया ना, किस तरह के पठन से मुलाकात होती है। तो जो सप्लीमेंट्री वाली पार्ट होती है वो विस्तृत पठन में आता है, उस दिन भी बताया था, है ना, विस्तृत पठन में। तो गहन पठन, निर्देशित पठन, साझा पठन, विस्तृत पठन, बिना देखे ही बता रहा हूं। जहां पर हमने दिया सप्लीमेंट्री, क्योंकि पाठ्यपुस्तक के अलावा वाली पुस्तक मैंने आपको यह बताया था, आपको याद होगा मैंने कहा था कि रामायण पढ़ने के लिए बाल रामायण, बाल गीता कुछ पढ़ने के लिए बच्चों को दिया जाता है, वो सप्लीमेंट्री टाइप का होता है। वो एक क्या है, पूरक पुस्तक के रूप में होता है। पूरक पुस्तकों का काम क्या होता है, विस्तृत पठन पर बल देता होता है ना, देना होता है कि नहीं होता? हाँ बोलो या ना बोलो यार, नहीं बोलोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं। सामने मैंने पहले भी कहा था, जो मैं पढ़ा रहा हूँ यूट्यूब पे रहूँगा, झूठ बोलूँ सही बोलूँ सबको आपके सामने ही है। जिन लोगों ने दिया है, पढ़ा है, उनको पता होगा, जिन्होंने पेपर नहीं भी दिया होगा उन्होंने अगर क्लास लगी हो तो उनको भी पता होगा, है ना। अब देखो अगला प्रश्न है, कह रहा कि प्रधान अध्यापिका ने भाषा अध्यापक को नए सत्र के लिए पाठ्य पुस्तकों तथा अन्य संसाधनों का चयन करना। बड़े ध्यान से समझना किस चीज का चयन हो रहा, पाठ्य पुस्तक और अन्य संसाधन का चयन करने के लिए कहते हैं। और इसका चयन करते समय निम्नलिखित में से क्या प्रासंगिक नहीं है, किस चीज का ध्यान देने की जरूरत नहीं है और किस चीज का ध्यान देने की जरूरत है। भाई हमें एक चीज ये भी ध्यान रखना कि पुस्तक और संसाधन की अनुकूलता होनी चाहिए, मतलब बच्चों के अनुरूप है कि नहीं है। दूसरा क्या है, विद्यार्थी का स्तर भी हमारे लिए अनुकूल होता है कि जिस बच्चों के लिए हम चयन कर रहे हैं उनका पाठ्य का स्तर क्या है, यह भी तो ध्यान रखना पड़ेगा। और क्या चीज ध्यान रखना पड़ेगा भाई, चले आगे दिया है यहां पर कि संसाधन की अनुकूलता, बच्चे की अधिगम आवश्यकताएं और उन्हें आने वाली भाषाएं। भाई जिस भाषा को आ रही है उसको भी ध्यान रखेंगे। सामग्री की अवधारणा जटिल और कठिन का नहीं, हम सिर्फ ये ध्यान रखेंगे, वो तो हम खुद बनवाएंगे। पाठ्यपुस्तक की संसाधन अनुकूलता, विद्यार्थी का स्तर और बच्चों की अधिगम की आवश्यकताएं क्या क्या हैं और उन्हें आने वाली भाषाएं, इन सब चीज़ का ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर हम इस पार्ट में सही जवाब हमारा कौन सा, नहीं के संदर्भ में प्रासंगिक नहीं है, ये हमारा पार्ट हो जाता है तीन। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ऐसा कोई प्रश्न नहीं है। हाँ, एक आध प्रश्न थोड़ा सा ऊपर नीचे है कि उसको बदल दिया है, अदरवाइज ऐसा नहीं कि जो आप पढ़े नहीं हो वो आया हो। अब देखो ये कह रहा, अध्यापक को ने शिक्षार्थी द्वारा भाषा सामग्री के प्रयोग का निरीक्षण करने के लिए मानदंड निर्धारित किए हैं। सामग्री के प्रयोग का निरीक्षण करने के लिए कौन सा मानदंड सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है? देखो कोई भी सामग्री का अगर देखो सामग्री की उपलब्धता यहां पर दिया है कि मानदंड या मापन कौन सा है जो कि निरीक्षण, सामग्री के निरीक्षण करने के लिए है महत्वपूर्ण। तो सबसे ज्यादा अगर सामग्री के बारे में बात करते हैं, पृष्ठपोषण, लिखित रिपोर्ट गलत हो गया, चेकलिस्ट, पुनरावलोकन, यहां पर सामग्री और मानदंड के बारे में बात कर रहा है। तो जो भी सामग्री है उसकी उपलब्धता है, तैयारी है और अभ्यास है, कैसे करेंगे वो है कि नहीं है उसके बारे में पता चलेगा। देखो जो भी प्रश्न आ रहा है उसको मैं करवाता जा रहा हूं, आगे जैसे आएगा तो उसको भी करवा दूंगा, चिंता ना करें, आने दीजिए। प्रश्न आ रहा है मेरे पास, मैं मतलब उसको कर रहा हूं, वो भी आ चुका है, बस भेज रहे हैं, तब तक बीच में एसएसटी भी आ जाएगा इसी दौरान, फिर उसके बाद फिर आ जाएंगे। एक अध्यापक ने छठी के शिक्षार्थी का कैप्शन मतलब शीर्षक के साथ फिल्म दिखाई, ठीक है, मतलब जो भी शीर्षक है उसका शीर्षक दिखाई, और यह फिल्म पाठ्यपुस्तक के अध्याय पर आधारित थी। कैप्शन के साथ दिखाई जा रही फिल्म में किस बात के लिए प्रोत्साहित करेगी? अच्छा, कैप्शन शब्द मैंने हो सकता है पढ़ाते समय आपको कभी इस्तेमाल ना किया हो, हो सकता है मेरी गलती हो, लेकिन मैंने आपको जरूर बताया कि शीर्षक का जब इस्तेमाल करते हैं तो हम क्या चाहते हैं।
कि भाई इस तरह की फिल्म देखने के लिए विद्यार्थी को प्रोत्साहित करना हमारा काम है, या मौखिक संकेत द्वारा श्रवण युक्तियां, पात्रों की अभिनय सराहना समीक्षा लिखना है, या सक्रिय रूप से देखना और सुनना है। तो सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है? श्रवण युक्तियां, सक्रिय रूप से देखना और विद्यार्थियों की भाषा प्रामाणिक सामग्री के रूप में प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना। अब देखो, ये जो भी मूवी देखते हैं, प्रामाणिक सामग्री क्या होता है? फिल्म के संदर्भ में फिल्म की स्टोरी, फिल्म की कहानी प्रामाणिक सामग्री के रूप में होती है। ऑडियो विजुअल, जैसे मैंने आपको प्रामाणिक सामग्री के बारे में बताया है कि होटल का जो मेनू होता है वो होटल के संदर्भ में प्रामाणिक सामग्री है, है कि नहीं है? है ना? तो बस सिंपल देखिएगा, अगले पार्ट पर चलते हैं। यहां पर आप लोगों के सामने हम्म अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, आ जाओ आ जाओ, बस बस बस। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक है अभिकथन और दूसरा है इसी पर आधारित तर्क। दिया जा रहा है कि अपने प्रारंभिक बाल्यावस्था में एक बच्चा संज्ञा की अपेक्षा क्रिया का अधिक प्रयोग करता है और वह व्याकरणिक नियमों की अनदेखी करता है। भाई क्रिया का प्रयोग करना, आना जाना, खाना पीना, ठीक है, तो जल्दी जल्दी करो तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर नए शब्द की संपदा बहुत सीमित है, तभी तो एक ही चीज का प्रयोग कर रहा, व्याकरण की अनदेखी कर रहा, मतलब उसे क्या है, यहाँ पर उसकी शब्द संपदा बहुत सीमित है। बाल प्रारंभिक बाल्यावस्था में तो ऑलरेडी बच्चे के पास जो उसकी शब्द संपदा होती है सीमित होती है, तो इसमें कुछ कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। ए और आर दोनों सही है और आर सही की व्याख्या करता है, यहां पर सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अरे चल जाओ ऊपर, हाँ बदमाश हो गया है अभी, मान नहीं रहा। चलो प्रश्न को कह रहा है कि एक बालिका अपनी भाषा कक्षा में अनुभव मां के साथ में साझा करती है और कहती है, कभी कभी हम अपनी आंखें बंद करते हैं और हमें अध्यापिका अपने बस्ते में से कोई भी वस्तु निकालने के लिए कहती, फिर हम उस वस्तु में बताना होता है। यह सीखने का बहुत अच्छा तरीका है। बच्चे की यह टिप्पणी अधिगम के बारे में बच्चे की प्राथमिक ओर संकेत करती है और उसकी ओर प्राथमिकता की पहचान करती है। कोई भी चीज करके सीख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, करके सीखा जा रहा है ना। तो चलिए जी, करके सीख रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, लास्ट क्वेश्चन है यहां पर हमारा, करके सीखना क्या है। यहां पर कोई ऑप्शन दिख रहा है जिसमें करके सीखना दिया गया हो तो अपने आप सही हो जाएगा। एक ऑप्शन दिया गया है, जब मैं कुछ करती हूं तो भाषा का प्रयोग अच्छी तरह से कर लेती हूं, याद कर लेती हूं। दूसरा कह रहा देख करके नकल करती हूं, भाषा प्रयोग अच्छी तरीके से याद कर लेती हूं। एक याद कर रही है और दूसरा क्या है, नकल कर रही है, और जबकि वहां मैडम क्या करवा रही हैं, आंख बंद करके काम करवा रही हैं। ठीक है, जब मैं देखती हूं तो भाषा प्रयोग अच्छी तरीके से याद कर लेती हूं, जब मैं देखती हूं तो भाषा प्रयोग अच्छी तरीके से याद कर लेती हूँ, देखने के बारे में भी नहीं है, करके सीखना यही है। जब मैं सुनती हूँ तो भाषा का प्रयोग अच्छे से याद कर लेती हूँ। मैडम यहाँ पर क्या करवा रही हैं, क्रियाकलाप करवा रही हैं ना। अध्यापिका अपने बस्ते में से कोई वस्तु निकालने के लिए कहती है, फिर हमें उस वस्तु के बारे में बताना होता है। तो हम जब करके देख रहे हैं, कल्पना कर रहे हैं, तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? देखो यहाँ पर ये जो भी प्रश्न है आप लोगों के लिए, मैं तो ये कहूँगा ये प्रश्न तो बहुत कठिन नहीं है, लेकिन मॉडरेट बनाए गए हैं। जैसे ये वाला प्रश्न है, पढ़ने में टाइम ही खा जाएगा बच्चे को, समझने में थोड़ा टाइम लगेगा। जो लोग कह रहे हैं कि बहुत आसान है, मैं उनको कहूँगा कि भाई पेपर बहुत आसान नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं कह सकता हूँ कि आपने जो नहीं पढ़ा है, है ना, वो आया है, ये भी नहीं कह सकते हैं। अच्छा 99 रह गया क्या? चलो एक बार देख लेता हूँ कहाँ है 99। रुक जाए, 120 तक ये हो गया, देखता हूँ 99 कहाँ रह गया, एक सेकंड। हाँ 114, 110, इसके ऊपर 108 ही है, 96, 97, 98, लग रहा है किसी अन्य प्रश्न पत्र में शामिल है 99, है ना। तो आ जाएगा तो मैं उसको बाद में करवा दूंगा। 99 शायद आया नहीं इसमें, जितना भी स्क्रीनशॉट लिया मैंने क्वेश्चन का उसमें दिखा नहीं, आपके सामने मैंने दिखा दिया, शायद उसमें कट गया है 99। एक बार जो मेरे पास है उसमें चेक कर लेता हूँ मैं। अच्छा चलो मैं बता देता हूँ लिख करके। 99 में पूछा क्या गया है, प्रश्न पूछा गया है समूह से भिन्न शब्द कौन सा है। यही प्रश्न पूछा गया, समूह से भिन्न शब्द कौन है। साल है, तेजी है, कर्म है या मदद है। तेजी, कर्म, मदद। देखो साल शब्द जो है एक संज्ञा है, बाकी सारे क्या हैं, तेजी, कर्म, मदद, कार्य करने की विशेषता मतलब क्रिया के रूप में है। तो साल अलग हो जाता, बाकी सारे एक जैसे हैं। तो यहाँ पर Hindi का जो पेपर था मेरे पास ये सॉल्व हो चुका है। आगे आपके पास देखता हूँ सनी सर आ रहे हैं क्या शायद, है ना, तो आ जाइए। हाँ देखता हूँ, मैं एक बार बुलाता हूँ, सर आने वाले हैं, आ जाएंगे अभी। निदानात्मक रह गए थे सर। अरे कुछ नहीं रह गया, निदानात्मक मैंने आपको बता दिया। निदान का मतलब क्या होता है, पता लगाना, और जिसमें कमियों का पता लगाया जाता है, कमियों का पता लगाया जाता है वो निदानात्मक हो जाता है, ठीक है ना। कमियों का पता लगाना निदानात्मक के अंतर्गत आ जाता है, तो सही हो जाएगा। एक मिनट, हम्म, एक सौ एक से करवा रहा हूँ, एक सौ इक्कीस वाला भी मैं क्वेश्चन मुझे डालना पड़ेगा, मैं लेकर के आ रहा हूँ क्वेश्चन, तब तक देख लेते हैं। किसी को भेज दीजिए क्लास में। अच्छा अच्छा ठीक है, चलिए अब यहाँ पर मैं सेशन एंड कर देता हूँ आज, है ना। और ठीक है बच्चों, ये सेशन एंड कर देता हूँ अभी, क्योंकि बाकी जो है सेशन एनालिसिस करेंगे अलग अलग। उसमें क्या है आप लोगों को आ, मैं जल्दी से लेकर के आऊँ, सेकंड वाला भी आऊँगा, ऐसा नहीं कि छोड़ूंगा नहीं, आपको कल की क्लास में सेकंड पेपर का एनालिसिस मैं लेकर के आऊँगा, मतलब ये दोनों पेपर एक ही क्लास में शामिल करूँगा तेज़ी के साथ में। हो सकता है कभी वैसे तो नहीं की है एक भी मिस्टेक इसमें, लेकिन मुझे अगर भाई देखो जल्दी मैं कर रहा हूँ, आपके सामने ही सॉल्व कर रहा हूँ, जो भी ऐसा तो है नहीं कि आ, मैंने देखा है पढ़ा ढंग से है, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि 99% सही है। एक आध क्वेश्चन अगर गलत है तो उसको मैं कल एनालिसिस करूंगा, टाइमिंग आपको दिख जाएगी, यूट्यूब पर है। दोनों ही पेपर एक ही क्लास में सॉल्व कर दूंगा, आ, पेपर वन और पेपर टू, ठीक है, दोनों सॉल्व कर देंगे। और मिलते हैं फिर कल की क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।